And welcome. मैं यानी प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। दोस्तों, लास्ट क्लास में हमने 1 से लेकर 46 तक PIPE AND CISTERN के आपको क्वेश्चन पढ़ा दिए थे। आज उसके आगे स्टेप बाय स्टेप सिखाया जाएगा। तो राजपूत जी, गौरव जी, पूनम राजपूत जी, राजू कुमार जी, आदित्य सिंह जी, संजय शर्मा जी, विकास कुमार जी, अश्विनी शर्मा जी, ठीक है, दिव्या जी और अमर सिंह, राजू कुमार जी, सारे बच्चों को गुड इवनिंग। बच्चों, स्टेप बाय स्टेप हम इसे सीखेंगे मगर प्यार से, तो ध्यान देना विकास जी। जैसे पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन के सामने आया 47, मैं आपको बता दूं ये क्वेश्चन अंत में कराएंगे, मतलब आज का पहला क्वेश्चन 47 नहीं रहेगा, 48 रहेगा और अंत में सबसे इसी क्वेश्चन को कराएंगे। सर ऐसा क्यों? उसका सारा कारण आप अंत में समझ जाएंगे। तो आज का पहला क्वेश्चन है 48 नंबर। तो सारे बच्चों 48 नंबर ट्राई करो, 47 नंबर अंत में कराएंगे। कब कराएंगे? अंत में, पहले से ही लिख दिया है, कल को कोई बच्चा ये ना कहे कि नहीं कराया गया, कराऊंगा। ध्यान देते हैं 48 से। कहता है एक नल एक टैंक को 6 घंटे में भर सकता है। आधा टैंक भर जाने के बाद 3 समान नल खोल दिए जाते हैं, तो टैंक को भरने में कितना समय लगेगा? ओरल कर सकते हैं, समझो मगर प्यार से। भाई आधा टैंक भर गया मतलब 3 घंटे तो लगेंगे लगेंगे। 6 घंटे में कोई काम पूरा होता है तो आधा काम 3 घंटे में होता है। अब आधा काम पर 4 गुना कार्य क्षमता, तो 4 से भाग दे दो 3 घंटे में 45 मिनट, तो आंसर आएगा 3 घंटे 45 मिनट। पर बच्चे मासूम है, नहीं समझ पाते हैं, तो कहानी को समझो। जैसे मैंने आपसे कहा कि दो बंदे किसी काम को 4 दिन में कर लेते हैं, आप पहले कहानी समझो। तो एक बंदा कितने दिन में करेगा? तो कहोगे सर 8 दिन में करेगा। सीधी सी बात है, बंदे अगर कम होते हैं तो समय डबल हो जाता है। अब सुनना, अगर एक किसी काम को 3 घंटे में करता है और 4 ए हो जाए, मतलब सेम एफिशिएंसी के 4 लोग हो जाएं, तो ये जो कार्य होगा वो 3/4 समय में होगा। मतलब बंदे 4 गुना हुआ तो समय को 4 से भाग दोगे, वो चीज लगता है। अब हम इस क्वेश्चन को सिखाएंगे मगर प्यार से, पेशेंस रखना बच्चों, क्योंकि सेम क्वेश्चन 3-4 बार आएगा तो आपको ओरल ही हम बताएंगे हर बार, इसलिए समझो।
कहता है एक नल एक टैंक को 6 घंटे में फिल करता है। मतलब कोई बंदा है ए, किसी काम को 6 घंटे में करता है। काम बच्चा हमेशा 100% होता है, जिसे ये समाज एक के नाम से जानता है। फिर हमसे कहता है आधा काम, आधा काम का मतलब 50% काम, तो 50% काम तो उसको आधा ही बोलते हैं। तो वो कितने घंटे में करेगा? सीधी सी बात है सर, 3 घंटे में ए आधा काम करेगा। ये बात सारे बच्चों को समझ में आ गया। फिर कहता है 3 और समान नल खोले जाते हैं, मतलब ये 50% काम जिसे आधा का नाम कहा जाता है, तो 3 और समान, मतलब पहले ए 3 घंटे में कर रहा था, अब 3 और समान लोग जुड़ गए तो 4 लोग हो गए। कितने हो गए? 4 लोग हो गए। पर आधा काम करने में 3 घंटा, बंदे 4 गुना हो गए एक तरीके से, तो समय 3/4 घंटा लगेगा। ये बात समझो मगर प्यार से। तो मम्मा कहती हैं कि पहले 3 घंटा लगा था, अब 3/4, तो 3/4 60 का गुणा कर लो, जिससे ये मिनट में कन्वर्ट हो गया, 4 से ये 15 बार में, तो 3 घंटा 45 मिनट लगेगा। तो इस क्वेश्चन को ओरल करोगे थोड़ी देर में, और आज हमने भी ओरल ही बताया है। अगर आप सीख सकते हो तो सिर्फ मेरी नजरों में आंखों पे आंखें देख के देखो, तुम 6 घंटे में सारे लड्डू खा लेते हो, आधे लड्डू तो 3 घंटे में खाओगे, बोलो हाँ। फिर तुम्हारे क्षमता के बराबर 3 लोगों को हमने और भेज दिया, तो अब तुम अकेले नहीं, अब तुम 4 गुना हो गए। पर 3 घंटा में आधे लड्डू खा जाओगे जो बचे हैं, पर तुम 4 लोग हो गए, तो जो समय लगेगा, तो जो 3 घंटा था वो 4 से भाग दे दो, 45 मिनट। तो ओरल आंसर 3 घंटा 45 मिनट। आशा है आप सारे मासूम बच्चों को 48 नंबर समझ में आया होगा, बोलो हाँ। तो राइट आंसर इसका 3 घंटा 45 मिनट। रमाकांत, दीपक कुमार, धर्मेंद्र, पवन मंडल, दिव्या जी, ठीक है, पुष्पेंद्र कुमार जी, अजय कुमार जी, जेके जी, विकास जी, राजू जी, अमर सिंह जी, बोलो हाँ। प्यारे दोस्तों बढ़िया क्वेश्चन था। एक बात याद रखना, 47 नंबर क्वेश्चन हम अंत में कराएंगे। सर ऐसा क्यों? हर एक चीज का आंसर आपको अंत में मालूम चल जाएगा। मैं कराने को 47 करा दूं, अभी कह दूं 47 नंबर क्वेश्चन गलत है, तो तुम अभी सदमे में आ जाओगे, इसलिए क्योंकि उसमें हमें लगाना है 10 से 15 मिनट ये बताना है कि गलत है, और तब तुम होगे कहोगे सर why this Kolaveri, किताब में तो सही लिखा है। तो हम उसको समझाने के लिए अंत में रखेंगे, शुरुआत में देंगे तो तुम्हें सदमा लग जाएगा कि सर ऐसा काहे बोल रहे हो। ठीक है, ऐसा नहीं है, सही भी हो सकता है, वो तो अंत में मालूम चलेगा कि 47 सही है क्वेश्चन कि गलत है।
ध्यान देना मगर प्यार से। तो क्वेश्चन नंबर 48 की अपार सफलता के बाद 49 नंबर की अरदास, समझो मगर प्यार से। यहां सब कैलकुलेटिव दिख रहे हैं पर है कुछ भी नहीं, फर्जी क्वेश्चन है, समझना। PIPE ए एवं सी एक खाली टंकी को क्रमशः 7 घंटे और 10.5 घंटे में पूरा भर सकते हैं। समझो, मतलब A can fill a tank in 7 hour and B can fill the same tank in 10.5 hours। इसी को समाज 21/2 घंटा बोलता है। गलत करें रमाकांत मेरे भाई अलीगढ़ वाले, बोलो हाँ। जबकि PIPE बी भरी हुई टंकी को 5.25 घंटे में खाली कर देता है। कौन सा PIPE? अच्छा ये PIPE सी है, बी इसको खाली कर देता, तो बी में माइनस का सिंबल लगा दो और ये 5.25 आवर्स में खाली कर देता है। मम्मा कहते हैं इसका अर्थ ये हुआ दशमलव हटाओ नीचे 100 आएगा, या वैसे समझो 5 से ही 1/4, ये 21/4 आएगा। जो हमारे समाज में 2G 3G लोग हैं वो ऐसे समझे, 25 पैसा को 1/4 करते 5 चौका 20 और 1 21। समझ गए ना मेरे 2G 3G लोगों? सर ऐसा क्यों कर रहे हो, अभी समझ में आएगा। प्यारे दोस्तों, एलसीएम की एक प्राचीन कला होती है, जब A upon B, C upon D, E upon F के फॉर्म में हो तो मम्मा कहती है ऊपर वाली वैल्यू का एलसीएम लोगे, मतलब A C E का एलसीएम और नीचे वाली वैल्यू का एचसीएफ लोगे, हाईएस्ट कॉमन फैक्टर। अब यहां पर हम आ जाएं, सर ये तो 7 है, ये 21/2, ये 21/2, तो 7 21/2 21, तो 7 21 21 का एलसीएम 21 ही होगा और नीचे का एचसीएफ तो इसके नीचे 1 है, यहां 2, यहां 4, तो इसका एचसीएफ जिसे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बोलते हैं वो बच्चा क्या होगा, 1 होगा। मतलब 7 21/2 21/4 का एलसीएम 21 ही होगा। समझ गए होंगे, इतने आप 2G नहीं रहे हो। 7 से भाग दो तो यहां 3 आता है, 21 से तो 2 ऊपर गया तो ये 2 हो जाएगा, 21/4 से तो 4 ऊपर गया, ये इनकी कार्य क्षमता आ गई। ए 3 लड्डू खाता है या 3 लड्डू बनाता है, सी 2 लड्डू बनाता है, बी बनाता नहीं तोड़ता है क्योंकि माइनस का सिंबल लगा हुआ है। बोलो हाँ। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन कहता है यदि टंकी खाली होने पर तीनों PIPE को एक साथ खोल दिया जाता है, भरे होने पर नहीं, खाली होने पर, मतलब टंकी में पानी है ही नहीं, तो तीनों PIPE को एक साथ खोल दिया जाए तो टंकी का 2/3 भाग भरने में कितना समय लगेगा? मतलब काम हमें ये नहीं कराना है, इसकी जगह हमें 2/3, क्योंकि अभी टंकी हमारी खाली है, यहां समझना पेपर में आगे वाले क्वेश्चन में अच्छा है, तो अभी खाली है, तो 5 लड्डू बनाते हैं, 4 तोड़ देते हैं, तो 1 घंटे में एक ही लड्डू बन रहा है। इस एक से भाग दोगे तो यही मुद्दा है, 3 से काट दो, मम्मा क्या कहती है 7 बार में, 7 दूनी 14, 14 इसका आंसर होगा। इतने आराम से बताया है, आप किताब का सोल्यूशन देख लो और अपना सोल्यूशन देख लो, खुद ही खुशी मिल जाएगी। तो राइट आंसर सारे बच्चे समझ गए, 14 होगा, जो कि अभिषेक सिंह, धर्मेंद्र जी और पवन मंडल जी ने सही बताया। नंबर मेरा ऊपर चल रहा है धर्मेंद्र कुमार, वही नंबर है, ठीक है, बस उसमें मैसेज करना, जेके देवीलाल, सभी का आंसर सही है, ठीक है। दिव्या जी आंसर 14 सही है। चलो सुशील जी भी। दोस्तों एक एक चीजों पे हम लोग बढ़ेंगे, बाकी आप प्यार से सीखो, अगर पसंद आए तो लाइक शेयर करना, नहीं पसंद आए तो जय माता दी, बट हम पढ़ेंगे, सीधी सी बात है। 49 के बाद अब 50 नंबर क्वेश्चन की ओर चलेंगे, सीखेंगे मगर प्यार से, ठीक है। तो ये एक अच्छा क्वेश्चन था बच्चा, जो कि हमने करा दिया। सारा इस क्वेश्चन में मैटर आता है ये पॉइंट वाली चीज का, तो मुद्दा ही हमने पॉइंट का खत्म कर दिया। देखो कहता है दो PIPE X और Y क्रमशः 60 मिनट और 75 मिनट में एक गैस टंकी भरते हैं। कौन? मैं नहीं, दो PIPE भरते हैं, X और Y, समझो मगर प्यार से। X 60 minute में भरते हैं और Y भरता है 75 मिनट में, 75 मिनट में। अब ध्यान देना, एक आउटलेट Z भी है, यदि सभी तीनों PIPE एक साथ खोल दिया जाए। देखो आउटलेट का पहले तो हिंदी भाषी अर्थ समझो, इनलेट मतलब होता है भरने वाला और आउटलेट मतलब होता है खाली करने वाला। इनलेट घर के अंदर, इन तो अंदर आया पानी, आउट मतलब बाहर। अब इतना तो समझ गए होंगे। तो जेड खाली करने वाला है, यदि सभी तीनों PIPE एक साथ उपयोग किए जाते हैं तो टंकी 50 मिनट में भर जाती है। अर्थात एक्स, वाई और जेड, और जेड भरने वाला नहीं, खाली करने वाला है, फिर भी टंकी 50 मिनट में भर जाती है। खाली करने के ऊपर माइनस लगा देना, जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं रहेगा कि भरने वाला कौन है, खाली करने वाला कौन है। मम्मा कहती है कि इसका एलसीएम ले लो, 60 75 50 का एलसीएम, 60 75 50, 60 75 50, 300 होगा। 300 मिनट इसका एलसीएम होगा, not a big deal. 60 से भाग दो तो ये 5 होगा, 75 से 4 होगा, 50 से 6 होगा। कहने का मतलब है X 5 Laddu बनाता है, Y 4 Laddu बनाता है, तो ये तो 9 बने, पर देखा गया 6 ही बने, तो ये 3 लड्डू तोड़ दिया। अब कुछ बच्चे सदमे में, सर why this Kolaveri? बच्चा X Y Z तीनों की कार्य क्षमता एफिशिएंसी 6 हुआ, X ने 5, एफिशिएंसी Y ने 4, तो टोटल 9 होना था, पर है कितना 6, अर्थात Z ने 3 कम कर दिए। अब क्वेश्चन में कुछ नहीं कह रहा है, कह रहा पूर्ण टंकी खाली। भाई जेड तो बर्बादी करने वाला है, लड्डू तोड़ने वाला या खाली करने वाला, तो जेड 3 लड्डू तोड़ता है तो 3 से भाग दे दो, तो राइट आंसर माइनस का 100, माइनस सिंबल ये शो करता है क्या कि वह खाली कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का आंसर 100 आएगा, बाकी आपके कमेंट ही बताएंगे। चलिए रंजीत जी, पवन मंडल जी, धर्मेंद्र जी, अब इसे गलत कर बैठे, कोई बात नहीं, जयसुख सही है, ठीक है। चलो तो उम्मीद सिंह जी, अमर सिंह कहते हैं सर टाइम क्लास का टाइम टेबल बता दो, रात को 9 या 9:30 बजे, सुबह आजकल 11 बजे चल रही है, सुबह आजकल 11 बजे चल रही है। चलिए रमाकांत जी आगे बढ़ेंगे मेरे भाई, देवता सीखेंगे मगर प्यार से, जब आप आंसर देंगे तो आपका नाम लिया जाएगा, तो ऐसा माना जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों नाम में कुछ नहीं रखा, मैं आपको आज एक बात कहूं, जिस दिन तुम्हारी गवर्नमेंट जॉब लग जाएगी लोग खुद ही कहेंगे देखो वो रेलवे में जॉब करता है, देखो वो पुलिस भर्ती में है, देखो, समझ रहे हो? तो तुम्हारी मार्केट वैल्यू होगी। तुमने क्या किया 10th में, 12th में, ग्रेजुएशन में, वो सब भूल जाएगा जब तुम्हारी एक गवर्नमेंट जॉब होगी। समझ गए कि नहीं समझ गए? मतलब गवर्नमेंट जॉब या कमा रहे होगे तो तुम्हारी जो डिग्रियां नाम की चीजें वो सब बेकार होंगी। कोई कह रहा है कि हम ये हैं, को वो हैं, तुम सीधे कहना हम देखो सरकारी नौकरी में, मुद्दा खत्म। कोई कहते बीए किए, एमए किए, बीएड किए, यूपीपी किए, दुनिया भर, जहां तुम्हारी सरकारी जॉब का एक लग गया कि रेलवे में ये काम करते हो, मुद्दा ही खत्म। तो पढ़ेंगे मगर प्यार से। 50 के बाद 51 नंबर क्वेश्चन, मैं बिल्कुल सही बता रहा हूं, आप चाहे जितना खेलते हो, कुछ भी करते हो, और पड़ोसी कह रहा है देखो ये लड़का बहुत बहुत गंदा लड़का है, बहुत ही गंदा लड़का है, बट क्या है तुम्हारी जिस दिन जॉब लग जाएगी ना, वही पड़ोसी तुम्हें चाय पिलाएगा, कहेगा ये तो बहुत अच्छा लड़का है। और गलती से समझ रहे हो ना, उसके घर में कोई होगा शादी करने लायक तो तुम्ही को ढूंढेगा, ये भी समझो। बताया गया लड़का तो गवर्नमेंट जॉब में है तो पढ़ लो बउआ, समझे। चलो लाइव देखो, कहता है क्वेश्चन नंबर 51 में रमाकांत, समझो मगर प्यार से, ए और बी एक टैंक को 7 घंटे 10 घंटे में भर सकता है, जबकि पाइप सी टैंक को 14 घंटे में खाली कर सकता है। मतलब A can fill a tank in 7 hours and B can fill the same tank in 14 hours, sorry 10 hours, C can empty the same tank in 14 hours. देखो ए 7 घंटे में, बी 10 है और सी खाली करता है 14 घंटे में। अब यहां से एक चीज याद रखो कि टंकी जब तीनों PIPE खुलेंगे तो भरेगी, क्यों? खाली करने वाले को समय ज्यादा लग रहा है इसलिए भर जाएगी। यदि सारे PIPE को एक साथ खोल दिए जाए तो टैंक को भरने में कितना समय? सबसे पहला उद्देश्य एलसीएम होगा जो कि 70, 7 से भाग दोगे 10, 10 से भाग दोगे 7, 14 से भाग दोगे तो 5 आएगा। प्यारे दोस्तों ईमानदारी से देखो, 10 लड्डू बने 7 तो 17, 5 टूटे तो बचे लड्डू कितने? 12। 12 क्षमता है, 12 से भाग दे दो, 70/12 क्या उत्तर है हमारा? तो ये भाग दोगे तो 35/6 आएगा। 6 से भाग दोगे तो 5 सही 5/6 हो जाएगा। इसका आंसर 5 सही 5/6 आएगा। 51 के बाद 52 नंबर। सभी लोग करो मोहब्बत से, वैल्यू देखो, कैलकुलेशन देखो और सीखो। चलिए धर्मेंद्र जी, राजेश कुमार अल्टीमेट मेरे भाई, अभिषेक जी, रंजीत जी, बिल्कुल पीयूष अग्निहोत्री जी ने ये बिल्कुल सही बात कही। राविंद्र कुमार जी, रीजनिंग की क्लास नहीं होती है, आने वाले समय में कोशिश रहेगी। मोहम्मद नाजिम मेरे भाई बहुत अच्छे, ठीक है, तो कोशिश रहेगी आने वाले समय में बताने की। चलिए तो दोस्तों धीरे धीरे हम सीखेंगे। 52 नंबर एक अच्छा क्वेश्चन दिख रहा है, लोगों को कंफ्यूजन होगा sir how to solve it, ये 6.3, 8.4, 4.8, सर इसका एलसीएम ही नहीं ले पाएंगे तो मुद्दा ही खत्म हो जाएगा। तो Prakash Sir खुद सदमे में कि बच्चों के साथ ऐसा कैसे, तो सीखेंगे मगर प्यार से। ध्यान देना मेरे मासूम से दोस्तों, ऐसे रफ होता है, ये प्राचीन कला है। देखो दो PIPE एक टैंक को अलग अलग काम करते हुए इतने इतने घंटे में भरते हैं, ठीक है। लग रहा है जुकाम हो गया क्या? ए 6.3 आवर्स में भरता है बच्चा, बी 8.4 आवर्स में, जबकि तीसरा PIPE भरे हुए टैंक को 4.8 घंटे में खाली करता है। C can empty the same tank in 4.8 hours, right. तो टैंक खाली होने पर यदि सभी PIPE एक साथ खोल दिए जाए तो टैंक को पूरा भरने में, देखो टैंक अभी खाली है, इसको भरना है, ये ध्यान रखना। अब सारा मुद्दा ये आया सर इसका एलसीएम क्या होगा? सर भी कंफ्यूज आ गए, अरे तैयार है इसका एलसीएम क्या होगा, बच्चे भी सदमे में। तो सर ने कहा सीखो मगर प्यार से। देखो पहली बात तो इसको हम ब्रेक कर सकते हैं, 9 सत्ते 63, 9 9 7 63, तो 9.7 लिख दिया। 84 को ब्रेक कर सकते हैं, 12 गुणे 0.7 कर लो। 48 को ब्रेक कर लो, 12 गुणे 0.4। एक एक बात को समझना, भावनाओं में बहोगे तो हम दोनों लोग बह जाएंगे, तो आंसर गलत हो जाएंगे। ऐसा मैं नहीं, एक दिन आप खुद कहोगे। देखा ये जाए कि ये 9, ये 12, ये 12, इधर वाला अभी भूल जाओ क्योंकि बड़ा ये है, तो इसके अंदर ये 12 हो गया पर ये 9 नहीं। 9 चौक 36, इन तीनों का तो मुद्दा खत्म हो गया। कैसे? 12 से भी जाता है और 9 से भी, तो इसका तो एलसीएम 36 हो गया ऐसे। फिर उसके बाद 0.7 0.7 ऐसे ले लो। और अब मुद्दा आया सर 0.4, 0.4 तो इसी के अंदर आ जाएगा। चिट्ठी न कोई संदेश, जाने वो कौन सा देश, कहां तुम चले गए। दोस्तों ऐसा करते हैं, एक छोटी सी बात को और समझ लेना। सर ऐसा क्यों कह रहे हो, ये पॉइंट का थोड़ा सा मैटर आ रहा है, तो इसके लिए हम क्या करते हैं और समझते हैं। हम क्या समझते हैं, ये जो 63 लिखा हुआ है, 63, इसको हम 9 गुणे 7 लिख देते हैं, नीचे 10 लिख देते हैं, हमें अब कोई दिक्कत नहीं होगी। 84 लिखा हुआ है तो 12 सत्ते 84, नीचे 10 लिख देते हैं, क्योंकि हम पॉइंट का मुद्दा नहीं लाना चाहते। 48 तो 12 चौक 48, 4, नीचे 10 लिख देते हैं, अब कोई मुद्दा नहीं आएगा। अब सीखेंगे मगर प्यार से। देखा जाए इससे 7 7 4, तो ये 7 गुणे 4 ऐसे हो गया, और 9 12 12 तो यहां से 36 हो गया, और नीचे 10 10 10 10 ऐसे हो गया। अब सीखेंगे कैसे प्यार से। देखो जब 9 7 से भाग दोगे तो ये देखो 7 से 7 चला गया, 9 से 4 बार में 4 चौको 16 आएगा। यहां जो एक ही कार्य क्षमता आएगी बच्चा वो 16 आएगी। ऐसे क्वेश्चन कई बार गलत हुए हैं, इसलिए हम बड़े आराम से बता रहे हैं। ये 3 से 7, 4 3 12 आएगा क्योंकि नीचे से 10 गया, पॉइंट का मुद्दा ही खत्म किया। 12 से 3, 4 से 4, 7 3 21 आएगा। कितना आएगा? 7 3 21, बट ये माइनस का तो माइनस का 21 आएगा। अब कोई भी डरने की बात नहीं है। 16 12 28 में से 7, तो ये 7 ही आया बच्चा। इस 7 से हमें क्या करना है, भाग देना है। ऐसे करके भाग दे दो तो क्या ठीक है।
ठीक है, भाग दे दिया। 36 चौका कितना होता है, 72 दूना 144, मतलब 14.4 घंटा, क्योंकि 10 से भाग दिया। 14 घंटे को अलग कर दो, 4/10 क्योंकि पॉइंट है, ये 2/5 घंटा आ गया। और 2/5 घंटा को देखो, क्वेश्चन का सम्मान जरूर करो। 2/5 तो 1 घंटे में होते हैं 60 मिनट, 2 घंटे में 120, 120/5 24 मिनट, तो 14 घंटे। अच्छा दिख ही नहीं रहा, ओके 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 ओके, ध्यान दो। तो आंसर आ गया 14 घंटे, इसमें 60 का गुणा करोगे 120/5 24 मिनट। अब कुछ बच्चे सोच रहे होंगे सर आप मतलब इतना स्लो कैसे हो गए सर, why this Kolaveri. एक छोटी सी गलती आपके क्वेश्चन में गड़बड़ कर देती। सर ऐसा क्यों? मैं यहां भले 0.7 0.7 0.7 फिर यहां लगाता ना पॉइंट, देखो यहां पॉइंट लगाता नहीं, क्योंकि उस टाइम क्या आया था 0.7 0.7 लिखते तो यहां 0.4 बचा था, तो तुम हमसे धरने में बैठ जाते और हम वहां 4 लिख देते, तो तुम कहते सर यहां 0.4 क्यों नहीं आया। इसलिए हमने ऐसे किया, क्योंकि 0.4 तो आएगा ही नहीं, क्योंकि 0.7 0.7 तो यहां से, तो वो तो पहले से हमने इंक्लूड कर दिया है ना। पर हमने जानबूझ को उसको रब किया और फिर सॉल्व किया, जिससे आपको कोई तकलीफ ना हो। देखिए क्या आपके आंसर आए हैं, कोई लेंदी नहीं हुआ, इवन ए सिंगल चीज कोई लेंदी नहीं हुआ। ठीक है पवन जी, कोई लेंदी नहीं हुआ। चलिए आदित्य जी, बिल्कुल आदित्य मेरे भाई ऐसे किया है, खुशबू जी, धर्मेंद्र जी, रंजीत जी, ठीक है, तो सारे बच्चे सीख गए। एक बार यस बोल दो बच्चों, लेंदी नहीं है, हमने जानबूझ के ये लिखा है, वरना हम भी डायरेक्ट ले लेते, आप कंफ्यूजन में आ जाते और अच्छा आता हुआ क्वेश्चन गलत कर देते, तो इसे लेंदी नहीं कहते। चलिए सीधी सी बात है। क्वेश्चन नंबर 53 हमेशा याद रखना बच्चों कि जब भी पेपर में क्वेश्चन डिफिकल्ट आता है या कुछ कैलकुलेटिव आता है तो उसमें एक छोटी सी गलती आपका क्वेश्चन गलत करा देगा। मेहनत ऐसी करो कि डिफिकल्ट क्वेश्चन में भले हल्का सा समय लगे पर गलत ना हो। गलत कह रहे हैं पवन यादव जी, ठीक है। चलिए तो ये क्वेश्चन करो नेक्स्ट वाला। देखो मुझे अगर करना होता तो वो अलग चीज होती है, हम YouTube में बिल्कुल लाइव पढ़ा रहे हैं, अगर हल्का सा भी इधर से उधर करेंगे तो आप खुद ही कहोगे सर why this Kolaveri. इसलिए हमने खुद पेशेंस रखा, हमने कहा चलो ऐसे ही बता देते हैं। ध्यान दो, एबीसी एक टैंक से जुड़े हुए, एबी मिलकर टैंक को 6 घंटे में भर सकते हैं, मतलब A and B can fill a tank in 6 hours, right.
बी और सी टैंक को 10 घंटे में भर सकते हैं, तो बी और C can fill a tank in 10 hours, और ए और सी 7.5 घंटे, ए और सी 7.5 घंटे को हम 15/2 लिख सकते हैं। बोलो हाँ। अब देखो यहां एलसीएम लेना बड़ा आसान है सर, कैसे? एलसीएम 30 आ गया। अब आधे बच्चे सदमे में कहा है 6 से भी जाता है, 10 से भी, 15 से नीचे तो एचसीएफ होगा। 6 से भाग दोगे यहां 5 आएगा, यहां 3 आएगा, 15 2 दूना 4 आएगा। बोलो हाँ। अब देखो 2 बार ए हो गया, 2 बार बी हो गया, 2 बार सी हो गया, और इनकी कार्य क्षमता हो गई कितनी, 12। मतलब 6 लोगों की कार्य क्षमता 12 है। अगर बंदों को आधा करेंगे तो कार्य क्षमता जो कि एफिशिएंसी होती है वो भी आधी हो गई। हमसे कहता है ए अकेला टैंक को भरने में कितना समय लेगा। देखो ए बी कितना ले रहा है, 5 ले रहा है। जब ए बी 5 ले रहा है तो सी कितना लेगा, 1 लेगा, क्योंकि ए बी की क्षमता तो 5 है। सी, अच्छा हमसे एक पूछा है, ए अकेला पूछा है तो बीसी देखो, बीसी कितना ले रहा है, 3 ले रहा है। अगर बीसी 3 ले रहा है तो ए बी कितना ले रहा है, 3 ले रहा है। इसकी कार्य क्षमता 3 से भाग दे दो, 30/3 10 आंसर। बच्चा इसका यही एक तरीका होता है जो कि प्रॉपर वे में है, बाकी तरीके गड़बड़ा जाएंगे, आप परेशान हो जाएंगे। तो इसका राइट आंसर कितना, 10 घंटे आएगा। बाकी आप बताइए कमेंट में क्या आ रहा है, कौन सा था, 53 था ना। तो अब 54 नंबर क्वेश्चन करके बताओ सारे लोग। चले तो सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं, ठीक है। धर्मेंद्र, राजेश, अख्तर मेरे भाई, खुशबू जी, पवन जी, धर्मेंद्र जी, रंजीत जी, राकेश राणा जी, पवन मंडल जी, सत्येंद्र यादव, रंजन कुशवाहा, ठीक है, दिव्या जी, देवीलाल जी, कुलदीप वर्मा जी, ठीक है। चलिए तो सारे बच्चे सही दे रहे हैं। नहीं देखो कभी कभी क्या होता है राहुल जी, लंबा कुछ नहीं होता बच्चा। देखो हमेशा याद रखना कि हमें आपको समझाना है, अगर प्रैक्टिस होती तो उस क्वेश्चन को हम पॉइंट में ही करा देते, not a big deal मेरे भाई। पर हमें पूरा बीच समाज में बताने की ऐसे नहीं ऐसे कर लो, आप पॉइंट में करके कर लेना, समझ रहे हो ना। तो लंबा ऐसे नहीं बोलते। क्वेश्चन का थोड़ा सम्मान करना। आपको हम बता दें PIPE and cistern में अच्छे क्वेश्चन आए हुए हैं। जब आप गलती से किताब को खोलोगे, एक एक पेज का सिर्फ क्वेश्चन लिखा है, उसे तो पढ़ना ही नहीं चाहिए पेपर में, ठीक है। पेपर में यही कहता है कि जब एक एक पेज, डेढ़ डेढ़ पेज का कोई क्वेश्चन है, जब फ्री बैठे हो तब सॉल्व करो, वरना छोड़ दो भैया। आता हुआ क्वेश्चन जो अच्छा बच्चा होता है कि ये क्वेश्चन आता है हमको, फुल्ली आता है, पर हम अंत में करेंगे, ये भी एक टैलेंट होता है। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो?
समझ रहे हो कि नहीं? समझो, मैं आपको बिल्कुल सिंपल वे में समझा रहा हूं। क्वेश्चन नंबर 54, एक टैंक से 3 PIPE जुड़े हुए हैं। पहला PIPE टैंक को 30 मिनट में, दूसरा 45 मिनट में, जबकि तीसरा PIPE टैंक को खाली करने के लिए तीनों PIPE खुले होने पर 27 मिनट में भरता है। 27 मिनट भरता है, तो ज्ञात कीजिए तीसरा PIPE. फर्जी क्वेश्चन समझो। A can fill a tank in 30 minute, B can fill the same tank in 45 minute, C can empty the tank, all pipes are open, can fill the tank in 27 minute. सारे PIPE खुले हैं और वह 27 मिनट में टैंक को भरते हैं अकॉर्डिंग टू the question. तो बच्चा बस इसको कैलकुलेट करना है, नथिंग स्पेशल। सी हमारा एम्प्टी खाली करने वाला PIPE है, तो 30 45 27 का एलसीएम बड़ा मुद्दा है, फिर भी हम ले लेंगे। कैसे? 270 होगा, 270 होगा, 30 से भी जाता है। देखो हमेशा याद रखना कि एलसीएम आप कुछ भी ले लो, वैसे तो सही लेने की कोशिश करो, उसके बाद कुछ भी आप एलसीएम ले लोगे, क्वेश्चन का पैटर्न सही है, चाहे आपका टाइम एंड वर्क हो और चाहे PIPE and cistern हो, हमेशा आंसर सही आएगा। आप यहां एलसीएम एक भी मान लोगे तो भी सॉल्व करोगे तो भी आएगा। याद करो 1/30 1/45 करके तो करते हैं जनरल मेथड में, कुछ भी कूड़ा सा कूड़ा एलसीएम लोगे, पर जल्दी करना है तो सही लेना है। 30 से भाग दोगे तो यहां 9 आएगा, 45 90 6 आएगा और 27 से 10 आएगा। समझो ए हमारा भरने वाला मतलब 9 लड्डू बनाता है, बी 6 लड्डू बनाता है, लड्डू बने 15 पर दिखे 10, तो इसने मतलब सी ने 5 लड्डू तोड़ दिए। जब सी ने 5 लड्डू तोड़ दिए तो बस इसी 5 से भाग दे दो, क्योंकि इंपटी वाला पूछा गया। 270 का आधा मतलब समझ गए ना, नहीं समझे, डबल 54 होता है, तो इसका राइट आंसर 54 होगा। सर आपने ऐसे कैसे बता दिया डबल? मैं बहुत इजी वे से बताता हूं। किसी भी संख्या में अगर 5 से भाग देना है, उस संख्या को डबल करो और एक डिजिट के बाद दशमलव लगा दो। तो हमने पहले 270 को डबल किया 540 और फिर जीरो गैप किया ना, तभी तो 54 लिखा। तो इसका राइट आंसर 54 का 54 ही आएगा। बाकी जैसा आप लोग बोलो, हमारा काम है बहुत आराम से सिखाना और कमेंट पे ध्यान है। चलिए अमर जी, पप्पू कुमार जी, ठीक है, SMK जी, धनंजय जी, बाकी रमाकांत जी, सत्येंद्र जी, सारे बच्चे सही आंसर दे रहे हैं। चलिए थोड़ा सा फोकस करते हैं क्वेश्चन पे बच्चा।
बिल्कुल धर्मेंद्र जी। तो प्यारे दोस्तों 55 नंबर क्वेश्चन लगाएंगे। एक बात याद रखना बच्चा, हम सारे चैप्टर पढ़ा रहे हैं। कुछ बच्चे परेशान रहते हैं, उनके कमेंट आए, हमने उनके कमेंट को पढ़ा कि सर आप एक साथ 2-2 3-3 चैप्टर चला रहे हो। उसका कारण क्या है बच्चा कि 50 क्वेश्चन करा के छोड़ दिया, कुछ दिन बाद तक फिर आए फिर से कराए, तो तुमने सीखा, खुद से किताब लगाओ। अच्छा ज्ञान तब आता है जब हम खुद जूझते हैं एक क्वेश्चन में आधा घंटा, और तब नहीं सॉल्व होता, तब कोई बता देता है, तब खुशी मिलती है। याद करो बचपन में 11th 12th में डिफरेंशिएशन कैलकुलस का लगाते थे, और जब सॉल्व हो जाता था तो दोस्त कहते लो हमने तो सॉल्व कर लिया। पर आज की डेट में जितना डिजिटल इंडिया होता जा रहा है थोड़ा सा दिक्कत है, क्योंकि अब 9 10th 11th 12th के सोल्यूशन किताबों के गूगल में ही पड़े हैं। बच्चा तुरंत, उसने दिमाग नहीं लगाया, तुरंत सर्च मारा जय माता दी और ये तो मिल गया, तो उसने कुछ नहीं सीखा। यही सत्य है। चलो ध्यान दो, 55 नंबर खुद से करो, यहीं बैठ के, हमें कोई जल्दी नहीं है। मैं इसलिए लाइव पढ़ाता हूं ना, रिकॉर्ड कर करके देता। नल ए और बी एक टैंक को क्रमशः 2 और 8 घंटे में भर सकते हैं। नल सी भरे हुए टैंक को 4 घंटे में खाली करता है। कहने का अर्थ ये, A can fill a tank in 2 hours, B can fill the same tank in 8 hours, C can empty the same tank in 4 hours। ये बोला गया। भाषा पढ़ना आगे गलत भी होगा आपका, ऐसा नहीं है। यदि सभी नलों को एक साथ खोल दिया जाता है तो टैंक को पूरा भरने में कितना समय लगेगा? फर्जी क्वेश्चन। तो 2 8 4 का एलसीएम शायद 8 ही होता है। 2 से भाग दोगे 4, यहां 1, 4 से भाग दोगे तो -2। कहने का अर्थ क्या है कि 5 लड्डू बने, 2 टूटे तो 3 लड्डू बने, भाग दे तो ये एक फर्जी क्वेश्चन है। 8/3 इसका आंसर है। जो मैच कर दिया वही आंसर है क्वेश्चन नंबर 55 का। आगे बढ़ो, चलिए इसको कीजिए मगर प्यार से। कैलकुलेशन वैल्यू से कभी नहीं डरना है, जितना कैलकुलेटिव दिखे उतना ही आसान क्वेश्चन होता है। चलिए 56 नंबर की अरदास। और पवन जी देखिए कुछ बच्चे गलत दे दिए, जैसे अहिवार जी, जो भी नाम हो, खुमान मेरे भाई 8/2 नहीं 8/3, विपिन कपूर सही है, मनोज जी सही है, ठीक है, धर्मेंद्र जी का सही है, पीके गुप्ता जी, पीके गुप्ता जी फास्ट पढ़ाते हैं, अभी आप शायद हमें लग रहा है पहली बार देख रहे हो, ठीक है, लोग परेशान हैं हमारे फास्ट पढ़ाने से। और बताओ, पर कब पढ़ाते हैं? अंत में, शुरुआत में बिल्कुल नहीं। बहुत 2G की तरीके हम चलते हैं शुरुआत में, पर अंत में बहुत तेजी से लिखवा देते हैं। समझो मगर प्यार से। एक टैंक में 2 प्रवेश द्वार हैं जो क्रमशः 6 घंटे और 8 घंटे में टैंक को पूरा भर सकते हैं। मतलब A can fill a tank in 6 hours and B can fill the same tank in 8 hours।
समझना। फिर कहता है एक निकासी द्वार द्वारा पूरी टैंक को 10 घंटे में खाली किया जाता है। मतलब सी हमारा भरने वाला नहीं, खाली करने वाला है, जो कि 10 घंटे में। पहला उद्देश्य एलसीएम 6 8 10 का एलसीएम 6 8 10 6 8 10 120 होगा, 6 से भाग दो 20 आया, 8 से 15 आया, 10 से भाग दोगे माइनस का 12 आया। तो हमसे कह रहा होगा तीनों ही बोला होगा, तो इनको करोगे 35 में 12 गया 23 आया, 23 से भाग दो तो 23 से भाग दोगे तो 23 से 23 छक्का ज्यादा हो जाएगा, पंजा होगा 5, तो 115, 5/23, कुछ ऐसा आंसर आने की उम्मीद है। 5 से 5/23 इसका आंसर आएगा। 56, हाँ एक चीज याद रखना, मैं हर बार बताता हूं, 56 का क्यूब 175616 होता है, याद कर लो, कोई भरोसा नहीं कि यही आ जाए पेपर में 56 का क्यूब वो क्या होता है, क्योंकि मोदी जी का भक्त हो सकता है ये। तो 56 नंबर का आंसर 5:5/23 होगा। चलिए 57 नंबर क्वेश्चन की अरदास, हमेशा याद रखना, इनलेट मतलब भरने वाला, आउटलेट मतलब खाली करने वाला, ठीक है, ध्यान देना मेरे प्यारे दोस्तों, ठीक है। समीम जी, विकास, धनंजय, अच्छा सभी सही दे रहे हैं, पप्पू जी, पवन जी, अमर सिंह जी। चलो दोस्तों 57 नंबर क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। आज हमने एक वीडियो यूट्यूब में बना के डाल दिया है, ठीक है, उसको आप लोग देख लेना अगर नहीं देखा है। इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन उसमें हमने बता दिया है कि कितने चैप्टर पढ़ा दिए हैं, उसको देख लेना, ठीक है। ध्यान दो, किसी टैंक को दो इनलेट PIPE क्रमशः 5 और 7 घंटे में भर सकते हैं और एक आउटलेट PIPE इस पूरे टैंक को 14 घंटे में खाली कर सकता है। मतलब इनलेट मतलब भरने वाला, ए 5 घंटे में, बी 7 घंटे में, और जो सी है वो खाली करता है कितने घंटे में, 14 घंटे में खाली करता है। पहला उद्देश्य इसका एलसीएम 5 7 14 का एलसीएम कितना, 70 ले लो, 5 से भाग दोगे तो 14 आएगा, 7 से 10 आएगा और 14 से भाग दोगे तो 5 आएगा, ठीक है, 14 से भाग दोगे तो 5 आएगा। क्वेश्चन को फिर से नजर मारे, कहता है यदि पूरी तरह टंकी खाली टैंक में तीनों PIPE एक साथ खोल दिए जाएं, मतलब टैंक खाली है तो यहां से 24 लड्डू बने, 5 टूटे तो 19 लड्डू बन रहे हैं, 19 से भाग दे तो 70/19, और ये कहीं ना कहीं 3 बार में जाएगा, 19 यहाँ 57, तो 57 और 13, कुछ ऐसा आंसर आएगा, 3 सही 13/19, तो राइट आंसर 57 का सी होगा। चलिए कंप्यूटर जी नेक्स्ट देखिए, अब फिर से एक कैलकुलेटिव क्वेश्चन आपकी नजर में आ गया, सभी बच्चे ध्यान देना इस क्वेश्चन को। मोहम्मद नाजिम, विजय शर्मा जी का लड़का, बिल्कुल धर्मेंद्र जी, ठीक है, परमानंद कुमार मेरे भाई, धनंजय जी, शिव पांडे जी, आदित्य मनोज, इंद्रकांत सिंह जी। चलिए तो सारे बच्चे अच्छे से सीखिए पेशेंस के साथ। अतुल कुमार जी, क्वेश्चन नंबर 58। अब यहां पर 10.8, 21.6 और 18 कुछ मैटर हो सकता है, पेशेंस रखना, कोई जल्दी ना करना। देखो पेपर में आपको एक या दो करने होंगे, ज्यादा ज्यादा 3 क्वेश्चन होंगे। टाइम एंड वर्क और PIPE and cistern दोनों सेम पैटर्न पे ही चलते हैं। हाँ, इसके थोड़े डिफिकल्ट आए हुए हैं। जो इसका नेक्स्ट सेशन है, देखो फर्स्ट सेशन बिल्कुल इजी था, सेकंड सेशन में कैलकुलेटिव वैल्यू है जिन्हें पेशेंस से कर रहे हैं, थर्ड सेशन में इसकी लॉजिकल वैल्यू होंगी, ठीक है, और फोर्थ सेशन में हाई फाई क्वेश्चन है जिनके डेढ़ डेढ़ पेज, दो दो पेज में क्वेश्चन है, तो सोल्यूशन भले कितने लाइन में आए तो सिखाएंगे हम, पेशेंस है हमारे अंदर। बढ़िया चैप्टर है, किताब एक बार गलती से खोलो खुद जान जाओगे। तीन पाइपों में से पहले दो PIPE क्रमशः 10.8, 21 घंटे में एक खाली टैंक को भर सकते हैं। मतलब देखना कितने प्यार से करेंगे। 10.8, दूसरा हमसे कह रहा है कितना 21.6। इसको हम अभी थोड़ी देर पहले वाला ही कॉन्सेप्ट के हिसाब से हम ऐसे लिखेंगे, जिसको तकलीफ है ऐसे करने में वो खुद ही जान जाएगा कि क्यों है। जबकि तीसरा पाइप भरी हुई टंकी को 18 घंटे में खाली कर सकता है, जबकि तीसरा PIPE भरने वाला नहीं खाली करने वाला है। 58 नंबर है ना। जबकि तीसरा PIPE भरी हुई टंकी को 18 घंटे में खाली कर सकता है। यदि टंकी खाली है तो तीनों PIPE एक साथ खोल दिया, टंकी कितने घंटे में भरेगी? ओके, ध्यान देना, तीसरा PIPE भरी हुई टंकी को 18 घंटे में खाली कर सकता है, तो 18 ऐसे। अब मुद्दा आया सर एलसीएम क्या होगा? 18 से 108 भी जाता है, 18 से 108 का डबल 216 होता है, तो इसका जो एलसीएम ले लो वो 216 ले लो। अब 108 से भाग दोगे तो ये दो बार में 10 का गुणा तो 20 बार में जाएगा, तो यहां 20 आएगा। 216 से ये पूरा गया तो यहां 10 आएगा, और 18 से भाग दोगे 216 को तो कितनी बार में 180 और 36, 180 36, 12 बार में जाएगा। बोलो हाँ। तो तीनों PIPE एक साथ खोल दिया जाए टंकी कितने घंटे में भर जाएगी? मतलब ये 20 लड्डू, ये 10 लड्डू, ये 12, मतलब 18 लड्डू का गेम हो गया। कितने का? 18। भाई 30 बने, 12 टूटे तो 18 बन रहे हैं। 18 से 216 में भाग दो बच्चों तो I think so 12 answer आएगा। तो इसका राइट आंसर 12 घंटे हो जाएगा। भूल चूक लेनी देनी रहेगी। अब देखिए किसके सोल्यूशन सही थे।
तो ऑलमोस्ट सभी लोगों के आंसर 12-12 हैं, पर एक बात याद रखना बच्चों, ईमानदारी से अगर हम इसमें पॉइंट से लेते हैं तो कुछ ना कुछ जल्दबाजी में गलती हो जाती है। पवन मेरे भाई उन्नाव वाले, ठीक है, K2 class, Rahul Ketu मेरे भाई उन्नाव वाले कहां गए? अतुल वर्मा जी कहते हैं बेस बताओ मेरे देवता भाई, पहला लेक्चर देखो, ठीक है, किसका? टाइम एंड वर्क का, ठीक है। पहले अतुल वर्मा जी आप टाइम एंड वर्क देखो मेरे भाई, उसके बाद इसको देखना और उसके बाद इसका पहला लेक्चर से स्टार्ट करना, आपको बेस भी क्लियर हो जाएगा। टाइम एंड वर्क में हमने बेस एक एक चीजें बताई हुई है, तो मेरे भाई वो देखो। मयंक जी गलत कह रहे हैं, अमर सिंह जी गलत कह रहे हैं, अजीत टाइगर जी। चलिए ध्यान देना, तो 58 के बाद हम चलेंगे 59 नंबर क्वेश्चन में। अब देखो यहां पर भी कैलकुलेटिव वैल्यू है 3.9, 5.2, 10.4। जल्दबाजी में बच्चा इसको गलत करेगा, अभी आपको लग नहीं रहा है, हम बता रहे हैं। तो जब ये जल्दबाजी में, अरे टीचर तक की गलत करेंगे तुम अभी क्या जानो, का नीचे एक 10 लिखने में कष्ट हो रहा है का? ईमानदारी से बताओ, कोनो कष्ट है क्या 10 लिखने में? जितना हम बोल रहे उतने पे तो 10 लिख ही दोगे। तो बच्चा कोशिश करो गलत ना करो, क्योंकि पेपर वाला खुद कह रहा है कि तुम गलत करवा देंगे। देखो कैसे, दो PIPE एक साथ काम करते हुए एक टंकी को क्रमशः 3.9 घंटे, तो इसकी जगह 39/10 लिख देंगे, क्या बात है, लो 39/10। अब देखो 3.9 लिखा ही नहीं तो एक सेकंड बचा कि नहीं बचा। दूसरा 5.2 घंटे, तो इसको 52/10 लिख दिया, या माइंड में सोच लो कि 10 है। जबकि एक तीसरा PIPE 10.4 घंटे में एक टंकी को खाली कर सकता है। C can empty the same tank in 10.4, मतलब 104/10। अब एलसीएम तो माइंड सेट है, अब सेट कैसे, क्योंकि आए नहीं Prakash Sir को, पर इतना सेट है कि नीचे 10 आएगा। उसके बाद बच्चे सदमे में, सर अब कैसे तो आप एलसीएम लोगे, why this Kolaveri. हमने उनको समझाया बच्चा, आग पानी और प्रकाश, आग जलाता है, पानी बुझाता है और प्रकाश सिर्फ सिखाता है। ऐसा एक दिन सभी लोग कहेंगे। देखा जाए 13 × 3, 13 × 4, 13 × 8, तो 13 13 13, तो ऐसे लिख लो। 3 4 8 का एलसीएम आप कितना 24 घोषित कर दो। सीधी सी बात है, 3 4 8 का एलसीएम 24 ही आएगा। अब भाग दो, जब इससे भाग दोगे तो ये 13 चला गया, 3 से ये 8 बार में गया, 3 से ये, अरे 39 से भाग दे रहे हो ना तो 8 बार में आया, यहां 8 आ गया। 52 से दे रहे हो तो 4 6 आ जाएगा, और 104 से दे रहे हो तो 13 से 13 गया, यहां 3 आ जाएगा। बहुत आराम से हम भी सांस ले लेते हैं, समझो। तो देखा जाए ए ने 8 लड्डू बनाए, बी ने 6 और सी ने 3 तोड़ दिए, तो लड्डू बने कितने, 11 लड्डू बने। अब हम क्वेश्चन को और पढ़ेंगे। क्वेश्चन में कहता है टंकी 1/12 भर जाने पर सभी तीनों PIPE को एक साथ खोला जाता है। पहले समझो, अब यहां मुद्दा है, यहां जिसने ज्यादा दिमाग लगाया वो गया। कहने का मतलब अभी हम ऐसा नहीं कि 11 से भाग देंगे, वो तो कर ही नहीं सकते। समझो यहां पर क्वेश्चन कब सॉल्व करना है, कह रहा है टंकी का 1/12 भरा है तो टंकी खाली कितनी है, 11/12। सर हम नहीं मानेंगे, हमेशा टंकी एक होती है, 1/12 भरा है तो खाली कितनी है, 11/12, इसको भराना है। तो ये जो काम है इसका 11/12 करना है। क्या करना है, 11/12। अब भाग दे दो किससे, 11 से। मेरे दोस्तों आंसर आएगा मोहब्बत के साथ ऐसे काटते हैं, 12 से ये दो बार में जाएगा तो 26/10। कोई ऑप्शंस है? अच्छा घंटे में, तो 26/10 आया। 26/10 मतलब 2 घंटा 6/10 घंटा, एक घंटे में 60 मिनट होते थे, एक जीरो काट दो तो मिनट में होगा, समझ गए ना। तो 2 घंटा 36 मिनट आंसर होगा। एक बार मैं भी आंसर में नजर मारूंगा, ऑप्शन कहां गया, 2 घंटे 36 है, तो इसका राइट आंसर 2 घंटा 36 मिनट आएगा। बाकी आपके कमेंट हमें बताएंगे। चलिए इसको आप सर फिर से बता दो, ठीक है, सारे बच्चों फिर से बताया जाएगा, ध्यान देना मगर प्यार से। तो वैसे तो प्रोसेस हमारा अच्छा है, एक बार यस बता दो जिनको समझ में आ गया, ठीक है। स्टडी पॉइंट 80 60 30 का क्या बताना है मेरे भाई देवता, ठीक है, जो हमने बताया है एक पेशेंस के साथ बताया है। 11 का 2 घंटे 36 मिनट आ रहा है। दयाराम इस्लाम वर्ल्ड मेरे भाई, ठीक है। मयंक जी भाग क्यों दिया, अरे देवता पेशेंस से समझो, क्या सोच रहे हो, एक बार फिर से देखो सारे लोग बहुत अच्छे से देखो क्वेश्चन को हमें पेशेंस रखना है। जब भी अच्छा क्वेश्चन है सम्मान करो, आप भावनाओं में बह जाओगे तो गलत दोगे, ठीक है, फिर कहोगे ये नो और क्या नाम है। देखो किसी दूसरे टीचर के बारे में हमारे सामने कोई बात नहीं करेगा कि किससे आपके विचार मिलते हैं किससे नहीं मिलते हैं। बच्चा ये सब मोह माया है, एक बार सिलेक्शन लो और आगे बढ़ो, बाकी सब मोह माया है, ठीक है। शंकर जी की चालीसा में भी बोलते हैं मात पिता भ्राता सब हो दुखमा पूछत नहीं है कोई। ये वो बात की बात है, वो मोह माया में है, इसको त्याग दो बच्चा, अच्छे से पढ़ो, ध्यान दो। लुक एट the board, देखो कह रहा है A can fill a tank in 3.9 आवर्स, मतलब 3.9 तो हमने 39/10 लिख दिया। बी कह रहा है 5.2 तो 52/10 लिख दिया। C can empty the same tank, C खाली करता है 10.4 तो 10.4 तो 104/10 लिख दिया। उसके बाद एलसीएम, हम किताब के तरीके नहीं कि अपने मन से वही छाप दिया एलसीएम करके बताया कैसे आया। देखो इसको ब्रेक किया, 13 × 3, 13 × 4, 13 × 8, तो 13 13 ऐसे ले लो। 3 4 8 का एलसीएम 24 हो गया, यहां तक कोई कंफ्यूजन नहीं। नीचे एलसीएम में एचसीएफ होता है तो सभी के बेस में क्या है 10 है, तो 10 ऐसे लिख दो। I think so आपको ये चीज क्लियर हो गई होगी। फिर से समझो, इस चीज में हमने 39/10 से भाग दोगे तो 10 से 10 गया, 39 से जाएगा 8 टाइम्स, इससे भाग दोगे तो 6 टाइम्स, इससे भाग दोगे तो 3 टाइम्स। इसको जोड़ा तो 14 लड्डू बने, 3 टूटे तो 11 लड्डू बने। अब क्वेश्चन को कह रहा है, क्वेश्चन को समझो, वहां पर गरिमा को समझो। कह रहा है टंकी 1/12 भरी है, मतलब भैया देवता ये बोतल है पानी की, इतना पानी मान लो भरा है, अब एक ही ऊपर टैंक खोलना है। घर में टंकी होती है कि नहीं, कुछ ना कुछ पानी छोड़ दिया, उसके बाद अब तीनों PIPE चालू किए गए, तो टंकी 1/12 भरी तो खाली कितनी 11/12। तो जो ये काम था वो हमें करना कितना है 11/12। किससे कराना है, इन तीनों से कराना है। तो ये 11 से भाग दोगे भैया आंसर आ जाएगा। और ये क्या आया 26/10, 26 तो 10 से भाग दोगे 2 घंटा 6/10 आवर्स, तो मिनट में कन्वर्ट करने के लिए 60 का गुणा कर दो, 2 घंटा 26 मिनट। तो क्वेश्चन डिफिकल्ट नहीं होता, पेशेंस रखना होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर 60 कीजिए। मैं 2 बूंद पानी पी लूं क्योंकि मैंने खाई है मूंगफली, गला ऐसा सूख रहा है कि हिम्मत नहीं हो रही है। चलिए तो एक एक चीज पढ़ेंगे हम लोग। अभिषेक उपाध्याय जी, धर्मेंद्र जी, ठीक है, ऑनलाइन क्लासेस मेरे भाई, प्रूडेंट ऑनलाइन क्लासेस मेरे भाई, ठीक है, पीके जी, गोपीचंद कुशवाहा जी, सतीश जी। चलो एक एक चीजों को बिल्कुल पेशेंस से समझना है, जल्दबाजी में लिया हुआ आंसर सबका गलत होने वाला है, ये समझ लो। चलिए तो प्यारे दोस्तों एक कदम और बढ़ेंगे, अगर आपको अच्छा लगा तो ठोको लाइक, बोलो हाँ। चलिए क्वेश्चन नंबर 60 की अरदास। हमेशा याद रखो कि हमें किताब से पढ़ना है और किताब के साथ साथ अच्छे से अभ्यास करना है। किताब के क्वेश्चन का सोल्यूशन, आपका सोल्यूशन अंतर का है तो नया सोल्यूशन वहां लिखो, उसका फिर से अभ्यास करो। किसी क्वेश्चन में फंस जा रहे हो तो उसको गोला बनाओ, गोला बचपन के तरीके। जो बच्चे 11th 12th में तैयारी करते थे उतनी तैयारी अगर रेलवे भर्ती बोर्ड में कर ले टॉप मारेंगे, ईमानदारी से बता रहा हूं। जितना मेहनत हम लोग करते थे इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन पढ़ने में, उतनी तो मैथ नहीं है रेलवे की, आप ये समझ लो। चलो मोह माया त्यागते हैं और 60 नंबर क्वेश्चन सीखते हैं। मैंने ज्यादा क्वेश्चन आज के सेशन में नहीं रखा है क्योंकि मैं जानता हूं बड़े प्यार से पढ़ाना है। देखो, PIPE ए 8 घंटे में, PIPE बी पी घंटे में और PIPE सी 24 घंटे में एक टंकी को भर सकता है। गलत कह रहे हैं मेरे भाई इस्लाम वर्ल्ड, जरा आज अपना नाम भी बता देना मेरे भाई। A can fill a tank in 8 hours, B can fill the same tank in P hours, छोड़ दो। C can fill the same tank in 24 hours, C किसी टंकी को 24 घंटे में भरता है। यदि सभी PIPE खुले हैं तो टंकी भरने में 2.4 घंटे लगते हैं। तो P का मान ज्ञात कीजिए। पहले तो देखो सारे भरने वाले हैं, बिल्कुल, तो सभी PIPE खुले हैं अर्थात A B C सभी खुले हैं और ये 2.4 आवर्स में भरते हैं, तो P का मान ज्ञात कीजिए। देखो पेशेंस से, अच्छा A B ठीक है, P का मान मतलब B वाला P है, कोई दिक्कत नहीं। एलसीएम ले लो, इसका एलसीएम 24, 8 से गया 3 टाइम्स, 24 से गया 1, 2.4 से गया तो I think so 10 आएगा। कितना आएगा? 10 आएगा। अब यहां दशमलव नहीं कर रहे नीचे, क्योंकि यहां से मालूम है कि 8 24 2.8 का 2.4 का एलसीएम 24 होगा, तो क्यों दिमाग लगाए। ए ने 3 लड्डू बनाए, सी ने 1 लड्डू बनाए, तो बी कितने लड्डू बनाएगा? 6, क्योंकि टोटल 10 लड्डू हैं। 6 से भाग दे दो बच्चा, 24/6 4 घंटा आंसर, 24/6 4 आवर्स आंसर। प्यारे दोस्तों मैं आपको बता दूं, मैंने जो सोचा है कि 7 दिसंबर के बाद से, थोड़ा सा कानपुर वगैरह जाना है, थोड़ा सा काम है, 7 दिसंबर के बाद से हम आपका 10 चैप्टर, 10 से 15 चैप्टर रीजनिंग के complete कर देंगे, 10 से 15 चैप्टर complete कर देंगे। अब कहते हो सर सारे पढ़ाओ, तो सारे हमसे, मैथ का मैं टीचर हूं, ठीक है, मैं रीजनिंग पढ़ाता नहीं हूं, फिर भी बहुत से बच्चों ने ऐसा कहा कि सर रीजनिंग पढ़ा दो, जैसे क्लॉक हो गया, कैलेंडर हो गया, मिसिंग सीरीज हो गई, ठीक है, नंबर सीरीज हो गए, मतलब इस टाइप के जिसमें कोडिंग डिकोडिंग हो गए, ये सब हम आपको पढ़ा देंगे और बहुत तेजी से, क्योंकि हम इसके एक्सपर्ट हैं, आप उसकी चिंता मत करो। ऐसे ऐसे काले जादू दिखाएंगे तुम खुद सदमे में रहोगे। तो 60 का 4 घंटे आया। आप कहते हो सर अभी पढ़ा दो, तो ऐसा नहीं, क्योंकि देखो ज्यादा चैप्टर इधर उधर करेंगे तो फिर मजा नहीं आएगा। चलिए 61 नंबर क्वेश्चन, और हमने बहुत चैप्टर खत्म कर दिए बच्चों ईमानदारी के साथ कि आप लोग पढ़ लो, बस आपका यही सपोर्ट चाहिए।
लाइक और शेयर, बस और कुछ नहीं। आप बस पढ़ो, कोई दिक्कत हो हमें बताओ, व्हाट्सएप नंबर चलता है उसको देखो, और कोई दिक्कत हो मैसेज करके बताओ। अब ये नहीं क्वेश्चन भेजना चालू कर दो, उसके लिए प्रकाश अवस्थी TELEGRAM ग्रुप है, हाँ, जो हम ही को भेजो तो हम पढ़ेंगे कब, पढ़ाएंगे कब। एक टैंक दो नलों ए और बी द्वारा 12 घंटे और 16 घंटे में भरा जा सकता है। बोलो हाँ मेरे भाई। A can fill a tank in 12 hours और B can fill the same tank in 16 hours. थोड़ा बहुत इंग्लिश बोल लो, कोई दिक्कत नहीं। पूर्ण टैंक को 8 घंटे में तीसरे टैप से खाली किया जाता है। टैप मतलब टोटी समझ ले। पूर्ण टैंक को 8 घंटे में तीसरे टैप द्वारा क्या करते हैं, खाली करते हैं। खाली मतलब empty. First of all LCM कुछ ना कुछ ले लो, 12 16 6 24 48, 48 ले लो। वैसे आप कुछ और भी लेना चाहो तो वो भी हो सकता है। 48 ले लो, 12 से भाग दोगे 4 आएगा, 16 से 3 आएगा, 8 48 माइनस का 8, अच्छा माइनस का 8। यदि सभी नलों को एक साथ चालू कर दिया जाए, 8 48 ना, एक सेकेंड, अच्छा ओके ओके ओके, ये 8 है, देखो मैंने कुछ गलत नहीं लिखा है, ये 8 है तो ये 6 हो जाएगा। वही हम सोचे कि टंकी तो भरेगा नहीं, 7 लड्डू बने 8 टूट जा रहे हैं तो टंकी तो भरेगी नहीं। तो खाली टैंक को भरने के लिए कितना समय लिया जाएगा मेरे प्यारे दोस्तों? तीनों मिल बैठे, 7 लड्डू बने, एक टूटा तो एक लड्डू बना, भाग दे दो, 48 इसका आंसर आएगा। राइट आंसर 48 होगा। चलिए इसको करो मगर प्यार से। आप थोड़ा कमेंट वमेंट देख लें। चलिए एवरेज नहीं हुआ, अरे बस इसी चक्कर में तो लोग हमसे कह रहे हैं कि ये नहीं हुआ वो नहीं हुआ। सब कराएंगे मेरे भाई, समय आने दो, हर चीज का एक समय होता है। रमाकांत गलत कह रहे हैं, राकेश राणा जी, विकास जी, विजय जी, अभिषेक जी, सतीश ji, study power point ji, PK ji, book youth की कराएंगे नहीं। इस्लाम वर्ड हम नाम पूछ रहे हैं मेरे भाई, तुमने तो कुछ नहीं कहा मेरे भाई, नाम भी नहीं पूछ सकते क्या? ठीक है, शिव पांडे जी, सतीश जी, खुशबू जी, पीके जी, विजय जी, अमर जी गलत कह रहे हैं। कमेंट देखते हैं हम सारे बच्चों के बच्चों। सियाकत अली, तो आज से हम आपको अली बोलेंगे, मुझे अच्छा लगता है, ठीक है। और चलिए इस्लाम जी, तो ये चीज क्लियर हो गया होगा। पप्पू जी, रंजन जी, जय खुश मेरे भाई, राजस्थान, मैं राजस्थान में जयपुर में पढ़ाया हुआ हूं, कैरियर पावर कोचिंग में जयपुर, ठीक है, रिद्धि सिद्धि के पास, जो बच्चे राजस्थान से जुड़े होंगे, ठीक है।
राजस्थान में कई कोचिंग है, जैसे मदर्स एक अच्छी कोचिंग मानी जाती है, प्यार से पढ़ाते हैं, पवन राव सर हैं, मैथ के अच्छे टीचर हैं, नो डाउट, ठीक है, अच्छे से पढ़ाते हैं लोग राजस्थान में, अच्छा है। जयपुर में बहुत सारा कोचिंग का सिस्टम है। चलो पढ़ते हैं। नल ए और बी एक टैंक को क्रमशः 5 और 20 घंटे में भरते हैं। नल सी भरे हुए टैंक को 10 घंटे में खाली करता है, मतलब A can fill a tank in 5 hours, B can fill that same tank in 20 hours, C can empty the same tank in कितना 10 hours, right। यदि तीनों मिलकर एक साथ खोल दिया जाए तो टैंक को पूरा भरने में, फर्जी क्वेश्चन सर, फर्जी क्यों? अरे है फर्जी, एलसीएम लो बच्चा, 20 आएगा, यहां 4, यहां 1, यहां 2, ठीक है, 5 लड्डू बने, 2 टूटे, 3, 20/3 इसका आंसर। तो 62 का राइट आंसर 20/3, बोलो हाँ। 63 में आओ। अब इस क्वेश्चन को सीखो ओरल। पहले ये टोटी शब्द को देखकर यूपी की याद आती है, पर ये मजाक है बच्चों, सीरियस कोई नहीं लेना, ठीक है। अब शेख जी बस एक ही चीज में परेशान है, विकास दुबे कानपुर वाला। मेरे भाई बिल्कुल सही है। देखो ऐसा होता है, आज हम आपको बता दें, निगेटिव चीज जो भी होती है वो मार्केट में वही जानी जाती है, पॉजिटिव चीजों को नहीं जानते। विकास मेरे भाई, सॉरी अभिषेक है, अभिषेक उपाध्याय जी, आप जाना, मेरा Facebook page है, बहुत जमाने से हमने बताते बताते हैं नहीं, 5-6 हजार उसमें लाइक भी है, जाकर देखना। बहुत वीडियो पड़े हुए हैं, 2-2 साल 3-3 साल पुराने हमारे, जाके देखना कब से हम चिल्ला रहे हैं प्रकाश अवस्थी कानपुर वाला। पर जब विकास दुबे इस दुनिया से गए तो उन्होंने बस थोड़ा सा बोल दिया मैं विकास दुबे कानपुर वाला, तो ज्यादा समझ रहे हो। तो कहते क्या है लोग कि आप अगर 100 अच्छे काम कर लो और एक खराब काम कर दो तो अच्छा काम आपका जय माता दी हो गया और बुरा काम ही काउंट होता है। जैसे आपका कोई एक अच्छा मित्र है और जीवन भर उसने तुम्हारे लिए सब कुछ अच्छा किया है, सब कुछ अच्छा किया जीवन भर, पर एक दिन तुमको गलती से उसके मुंह से कोई अपशब्द निकल गए, तुम दोस्ती तोड़ देते हो, उसके 100 अच्छाई नहीं देखा। तो वही चीज है कि हमारी मानसिकता क्या है कि हम निगेटिव चीज को ज्यादा देखते हैं, पॉजिटिव चीज को कोई देखता ही नहीं, सब मोह माया है, यही जीवन है बच्चा, ठीक है। आप कहते हो सर आप बड़े स्मूथ वे में क्यों बता रहे हो? बस अब क्या है, मैंने संसारिक मोह माया को त्यागा हुआ है, यही सत्य है। चलो आगे बढ़े, ध्यान देते हैं। एक टोटी किसी हौद को 4 घंटे में भर सकती है, मतलब कोई टोटी है किसी काम को 4 घंटे में कर लेती है, आधी हौद भर जाने के बाद उसी आकार की 3 टोटियां, देखो ओरल समझो, मैं 4 घंटे में, पहले समझना, मैं 4 घंटे में तुम्हारे घर में जितने लड्डू है खा जाता हूं, आधे लड्डू तो 2 घंटे में, तो 2 घंटा तो आंसर आना ही आना है, मतलब सी गलत हो गया। फिर उसके बाद मेरे जैसे 3 लोग और आ गए तो हो गए 4 लोग, आधे लड्डू मैं 2 घंटे में अकेले खा सकता हूं, पर हमारे जैसे 4 लोग हो गए तो 2 में 4 का भाग दिया मतलब 2 घंटे में 4 का भाग दोगे तो आधा घंटा, 2 घंटे 30 मिनट में हम सारे लड्डू निपटा देंगे। पर बच्चे सदमे में why this Kolaveri, समझो। मैं कोई काम 4 घंटे में कर लेता हूं, समाज इसे 100% कहता है और कुछ लोग इसे 1 कहते हैं, यही सत्य है। फिर मुझसे कहा जाए कि सर आपने आधा काम कर लिया, आधा मतलब 50% काम कर लिया, 50% काम हम 2 घंटे में कर लेंगे, यही सत्य है। ये ब्लू कलर को समझो कि हम 2 घंटे में कर लेंगे। तो अब बचा हुआ 50% काम कोई मुझसे कहता तो मैं कहता भैया 2 ही घंटे में हम कर लेंगे। पर हमारे जैसे 3 लोग और शामिल हो गए, मतलब हम अब अकेले नहीं 4 हो गए, तो 4 लोग हुए तो यहां 4 का गुणा करोगे, यहां 4 से भाग लोगे तो 30 मिनट में काम कर लोगे। बोलो हाँ। तो 2 घंटा पहले 30 मिनट ये, 2 घंटा 30 मिनट आंसर। अभी भी नहीं समझ में आया तो फिर से आएगा तब कर लेना। 64 नंबर क्वेश्चन एक अच्छा क्वेश्चन माना जा रहा है, सारे बच्चे गलत देने के आंसर देने के लिए तैयार हो जाओ, ठीक है, किताब मत खोलना और आंसर गलत आएगा। चलिए, धर्मेंद्र जी, अली मेरे भाई राजस्थान वाले, विजय कुमार जी, पवन जी मैथ साइंस, ठीक है मेरे भाई, ठीक है, तो मनोज यादव जी बोलो आया, शर्मा जी का बेटा स्टडी, इंद्रेश पाल जी, ठीक है, आपसे उपाध्याय जी। किसी बच्चे ने कहा किसी को भी घटा सकते हैं, नहीं बच्चा, घटा जो एम्पटी करने वाला PIPE होगा, दयाल मेरे भाई, ठीक है, अनुरंजन दयाल मेरे भाई, उसी को घटाया जा सकता है और किसी को नहीं। चलिए तो प्यारे दोस्तों सीखेंगे मगर प्यार से, गलत करे गोपीचंद मेरे भाई, तो एक एक कदम अमन जी बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 64 को सीखेंगे। इसका आंसर बहुत सदमे वाला आने वाला है, पेशेंस रखना तो समझ में आएगा, नहीं रखोगे तो नहीं आएगा। देखो हाँ, पेशेंस रखोगे तो आएगा। ए और सी PIPE एक खाली टंकी को 60 और 48 घंटे में भर सकते हैं। A can fill a tank in 60 hours, B can fill the same tank in कितना 48 hours and C can empty the same tank in 24 hours। नहीं, ए सी लिखा है, ओके, ये ए सी है, ये बी है, कोई बात नहीं, हर बार ज्यादातर यही कर देता हूं। ये 24 घंटे में खाली करती है। पहला उद्देश्य एलसीएम 60 48 24, 120 नहीं 240, 240 ले लो। 60 से जाएगा 4 बार में, 48 से 5 बार में, 24 से 10 बार में। अब सर 24 से 10 बार में जाएगा तो जाएगा, जाएगा तो जाएगा। पहले बताओ ईमानदारी से, अब देखना क्वेश्चन की भाषा को, जब टंकी भरी हो, जब टंकी भरी हो, खाली टंकी नहीं है, टंकी क्या है, भरी हो, और तीनों पाइपों को एक साथ चालू कर दिया जाए तो टंकी का 1/3 भरने के लिए कितने घंटे का समय लगेगा। इसलिए क्वेश्चन अच्छा है, समझो। अभी तुम्हें सब समझ में आएगा। ए 4 लड्डू बना रहा है, बी 5 लड्डू बना रहा है, सी 10 लड्डू तोड़ दे रहा है। मतलब अब लड्डू बनना ही बंद हो गए। जैसे इंसान का नहीं, जब 60-70 साल का हो जाता है तो खून बनना कम हो जाता है, ना के बराबर। मतलब जो प्लेटलेट्स थे वो ए और सी, तो ए प्लेटलेट्स 4 बना रहा है, सी 5, पर बी प्लेटलेट्स 10 तोड़ दे रहा है। तो अब उसको प्लेटलेट्स की कमी हो रही है। जैसे ये कोरोना वोरोना में भी प्लेटलेट्स टूट रहे हैं तो वही डाले जाते हैं इंसान के। तो देखा जाए इंसान के अंदर 240 है प्लेटलेट्स, 240 है, ये क्वेश्चन बोल रहा है। और क्वेश्चन का कहने का अर्थ है कि 240 से है, इसका 1/3 मतलब 80 बचे, 80 बचे। पहले समझना, यहां गेम है, मतलब 240 मेरे पास लड्डू है, पर हमें तब तक, क्योंकि तीनों जब पाइप खोलोगे तो काम होगा नहीं, काम बिगड़ेगा। तो कब तक काम बिगाड़ना है? जब तक 80, 80 मतलब 1/3, और जो दोनों का अंतर आया वो 2/3 काम बिगड़ गया, यही हमारा 160। मतलब हम जो काम बिगाड़ेंगे वो 160 बिगाड़ेंगे, और एक बार में एक बिगड़ता है तो 160, 160 बार में, समझ गए ना, तो राइट आंसर 160 आएगा। देखिए कितने लोगों का आंसर सही है, वरना फिर से बताएं। देखा पवन जी, खुशी मिली गलत बोलकर। अभिषेक उपाध्याय, परमानंद सही है, सिर्फ परमानंद मेरे भाई सही है, और विजय शर्मा जी का बेटा, ठीक है, शर्मा जी का बेटा सही है, राजेश कुमार जी सही है, बाकी सब गलत है। एक बार फिर से बताएंगे, मेरी बात को समझो अगर तुम्हें इस जन्म में समझ में आ रही है। और आज हमें लग रहा है बच्चे लाइक शेयर ना के बराबर कर रहे हैं, ठीक है, कोई बात नहीं बच्चों, कोई बात नहीं, हम तब भी पढ़ाएंगे मोहब्बत के साथ। हाँ शिव पांडे जी, तुषार जी, हम समझ गए, तुषार जी नहीं समझ पाए, हम समझ गए। ऐसा मैं फिर से बताता हूं, आपको बस ठंडक रखनी है, ध्यान दो मेरी कहानी पर।
ए किसी काम को 60 घंटे में कर लेता है, सी उसी काम को 48 घंटे में, बी उस काम को बिगाड़ता है 24 घंटे में। पहला उद्देश्य एलसीएम 60 48 24 का एलसीएम 240 आया। 240 लड्डू 60 घंटे में, मतलब एक घंटे में 4 बनाते हो, 240 लड्डू 48 घंटे में तो एक घंटे में 5, बट 240 लड्डू एक घंटे में 24 तोड़ते हो तो 10 घंटे में सारे टूट गए। अगर हम तीनों से एक साथ काम कराएं तो कभी काम होता नहीं, क्योंकि 9 लड्डू बनते हैं, 10 टूट जाते हैं, अर्थात एक लड्डू टूट रहा है। पहले बात को समझो, यहां तक सबको समझ में आया। अब फिर हम क्वेश्चन की लास्ट लाइन को दिखाते हैं आपके सम्मुख। क्वेश्चन की लास्ट लाइन कहती है क्या, इसको पढ़ो। जब टंकी भरी हुई थी तीनों PIPE को एक साथ चालू कर दिया गया तो टंकी का 1/3 भरने के लिए कितने घंटे लगेंगे? मतलब टंकी का 1/3, पहले समझो मेरे 2G 3G लोगों, ये टंकी है, इसमें 240 लीटर पानी है, समझो 240 लीटर पानी है। अब इसका 1/3 भरा होना चाहिए, मतलब टंकी में जो पानी अब होना चाहिए वो सिर्फ 80 लीटर होना चाहिए। तो टंकी 240 से 80 लीटर तक तुम्हारा जो गेम हो गया वो 160 लीटर पानी खाली हुआ। 160 लीटर पानी क्या हुआ, खाली हुआ। अब एक घंटे में 1 लीटर खाली होता है तो 160 लीटर पानी 160 घंटे में होगा। अब ठोको लाइक, बोलो हाँ कि समझ में आया। अगर अभी भी नहीं आया तो मैं कुछ नहीं कह सकता, बस 2 मिनट का मौन सिर्फ आपके लिए। और क्या आप कहते हो क्यों, अब जब इतने प्यार से बता रहे हैं तब भी नहीं समझ में आया तो फिर समझ रहे हो। देखिए कमेंट क्या है। चलिए, तो देवीलाल जी एक बार में क्लियर हो गया, ठीक है। खुमान, किशोर दास जी, पीके गुप्ता जी, साइंस नहीं सिर्फ मैथ का टीचर हूं। अमर सिंह जी, विशाल यादव जी, इंद्रेश जी, बोलो हाँ। चलिए शिव पांडे जी, अली राजस्थान वाले मेरे भाई, एक बार सारे बच्चे युद्ध स्तर पे यस लिख दो, थोड़ा अच्छा लगे, वरना फिर हम उसको 4 बार बताएंगे 64 नंबर को। एक बार युद्ध स्तर पे बताइए कि आया तो खुशी मिले। सभी लोग 65 नंबर क्वेश्चन को सीखेंगे मगर प्यार से। एक बार युद्ध स्तर पे सारे लोग यस कहो या नो कहो, जो आपकी श्रद्धा हो एक बार कहो तो कुछ तो कहो भाई। 240 लड्डू थे, 80 लड्डू बचे तो 160 लड्डू टूटे। एक घंटे में एक टूटता है तो 160 लड्डू 160 घंटे में टूट गए, मुद्दा खत्म। सुनो कमेंट देखें मासूम के। चलो अच्छा, चंदन सिंह जी एमपी से हैं, इवेंट एग्जाम ऑलमोस्ट सभी को आ गया, बस यही बात अच्छी लगी। चलिए, ABC 3 tube एक हौद से जुड़े हुए, ए बी एक साथ 6 घंटे में हौद को भरते हैं, मतलब A B can fill a tank in 6 hours. पहले समझो, ए बी 6 घंटे में भरते हैं, बी और सी 10 घंटे में भरते हैं, और सी और ए होगा फिर, यही माना जाता है। 7.5 घंटे का मतलब 15/2, इसका एलसीएम ले लो तो 30 आएगा। 6 से भाग दोगे 5, 10 से भाग दोगे 3, 15 से 2 दूना 4, जोड़ोगे तो 12 हो गया, इधर जोड़ोगे 2 बार ए, 2 बार बी, 2 बार सी, तो 6 लोग 12 लड्डू खाते हैं, तो बंदे आधे, क्षमता आधी, मतलब 6 लड्डू खाएंगे। अब हमसे कहता है सी को अकेले हौद भरने में कितना समय लगा, ए बी कितना ले रहा है, ए बी कितना ले रहा है, ए बी 5 ले रहा है। जब ए बी 5 ले रहा है तो सी कितना लेगा, 1, 1 से भाग दो तो 30 आंसर, तो राइट आंसर इसका 30 घंटा आएगा। बाकी आप लोग बताओ। चलिए 65 के बाद 66 नंबर क्वेश्चन, इसको भी बड़े आराम से करना, जल्दबाजी में लिया हुआ निर्णय सबका गलत होगा। भैया प्रॉफिट लॉस भी करा देंगे, ठीक है। सिंह साहब the great sir profit loss 50 question कराए हैं ना, उसके बाद भी कराएंगे, हमें मालूम है, हमने इसके लिए आज एक वीडियो भी डाला है, हमें सब याद रहता है कि हमने किस टॉपिक में कितना कराया है। बच्चों आप ही लोगों के कारण हमने नया टॉपिक ज्यादा स्टार्ट ही नहीं किया, ठीक है। इस वीक कहीं ना कहीं पुराने टॉपिक को खत्म ही कर रहे हैं। अतुल कुमार मेरे भाई, कंफ्यूजन इसमें क्या है? अतुल जी आप जाके टाइम एंड वर्क का पहला लेक्चर देखो, समझ गए मेरे भाई। अतुल जी, अतुल कुमार मेरे भाई, सारे कंफ्यूजन आपके टाइम एंड वर्क के पहले लेक्चर से दूर जाएंगे। मनु यादव ग्वालियर वाले बोलो हाँ। चलिए तो 66 नंबर क्वेश्चन को देखेंगे मगर प्यार से। देखो जिन बच्चों का बेस क्लियर नहीं है वो सबसे पहले टाइम एंड वर्क पढ़ें, ठीक है, उसके बाद इसको, क्योंकि इसका तो जो नेक्स्ट लेक्चर होगा वो तो बहुत डिफिकल्ट है। कैसे करोगे बच्चा, टीचर पढ़ाते नहीं इन क्वेश्चनों को, छोड़ देते, कहते जय माता दी। समझो दो PIPE एक टैंक को 5 घंटे 3 घंटे में भर सकता है। ए किसी टंकी को 5 घंटे में और बी उसी टंकी को कितने घंटे में, 3 घंटे में भर सकता है, जबकि तीसरा PIPE टंकी को 7.5 घंटे में खाली कर सकता है। तो ये 7.5 घंटे में खाली कर रहा है। अभी मुद्दा आएगा, अभी तुम सदमे में आओगे। अब 7.5 घंटे में खाली कर देता है तो बच्चे कहते हैं सर एलसीएम बता दो। देखो एलसीएम इसका 75 ले लो। सर ऐसा क्यों 75 ही क्यों लिया? एक्चुअली में 7.5 से कट जाता है कितनी बार में, 10 बार में, तो इसलिए ले लिया। 3 से 25 बार में, 5 से कितनी बार जा रहा है, 5 से 15 बार में जा रहा है, तो 7.5 की जगह 15 5 3, ऐसा करो एलसीएम और कुछ ले लो। सर ऐसा क्यों, भावनाओं को समझो मेरी, और क्या। ऐसा करते हैं 7.5 का मतलब 15/2 लिखते हैं, थोड़ा अच्छा लगेगा। एलसीएम 15 ले लो, खत्म बात, मुद्दा ही खत्म। सर क्यों, 5 3 15, एलसीएम 15, मुद्दा गया। 5 से भाग दो 3 आएगा, 3 से भाग दो 5 आएगा, 15 से 15 गया, 2 ऊपर आएगा। अब बोलो खुशी मिली? समझना अभी क्वेश्चन की गरिमा को समझना। कह रहा है जब टंकी 1/10 भाग भरी हुई थी तब तीनों PIPE को खोला गया। अभी सारे बच्चे मेरे 2G समझना। 5 3 8, 8 लड्डू बने, 2 टूटे तो 6 लड्डू बनते हैं, यहां बनते हैं। सभी लोग समझो, क्वेश्चन में कह रहा है कि जब टंकी में पहले से ही पानी था, मतलब टंकी में इतना पानी था। देखो टंकी पूरा का पूरा 1 यूनिट होता है, जिसमें कह रहा है 1/12 पानी था, तो भरना हमें कितना है 11/12, टोटल होता है 15, तो इसका 11/12 करोगे और किससे भाग दोगे, 6 से भाग दोगे। किससे भाग दोगे, 6 से भाग दोगे, ठीक है। तो कह रहा है पूरे भरने में कितना समय लगेगा, बस 6 से भाग दे दो, तो ये घंटा में आया, ये पूरा चीज घंटा में आया। किसमें आया, घंटा में आया। दया कुछ तो गड़बड़ है। एक एक चीज को हम बताते हैं बच्चों, पेशेंस रखना, ठीक है। चिट्ठी न कोई संदेश, चलो देखते हैं, इसी को कैलकुलेट करते हैं। तो ऐसा करते हैं, यहां लिख देते हैं 15/6 11/12, घंटा में 60 का गुणा कर दो, 60 मिनट में कन्वर्ट हो गया, ठीक है। तो 12 से ये गया कितनी बार में, पॉइंट पॉइंट में आ रहा है क्या, बता रहे बता रहे बता रहे, पेशेंस रखना, पेशेंस रखना। अरे 1/10 है बच्चा, 1/10 है, हम 11/12 समझ बैठे थे, इसीलिए हम भाग नहीं दे पा रहे थे। क्यों? क्योंकि बिल्कुल ये पॉइंट में जा रहा था, तो कहीं मेरी मिस्टेक हो गई। मिस्टेक कुछ नहीं है, ये सब सही लिखा है, इसको हमने 1/12 समझ के करा रहे थे, इसीलिए हम बार बार अपने आप को सिर कर रहे थे कि भैया कैसे काट। आप कहते हो सर आपको कैसे मालूम चल जाता कटता नहीं है, भैया हमें साफ साफ दिख रहा है कि ये पॉइंट में आ रहा है, पॉइंट में समय है नहीं, इस चक्कर में सुनो तो हमने अभी किसी के कमेंट नहीं देखे बच्चा, ये ध्यान रखना।
किसी के कमेंट नहीं देखे, सिर्फ क्वेश्चन देखा कि पॉइंट में आ नहीं रहा है तो why this Kolaveri. ये चीज बच्चा 1/10 भरा है तो जो खाली, क्योंकि एक्चुअली में थोड़ी देर पहले जो क्वेश्चन आया था उसमें 1/12 था तो हमने ध्यान ही नहीं दिया, और समझ गए ना, भावनाओं को समझो। 9/10, अब ये चीज 9/10 बचेगी बच्चा, इसीलिए मैं बार बार अपना सिर कह रहा हूं कि सारा ये हो क्यों नहीं रहा, why this Kolaveri, हो क्यों नहीं रहा है। तो अब तो हो गया ना, तो कहीं ना कहीं हमारा समय कितना आ रहा होगा, मिनट में आ रहा होगा 2 घंटे 15 मिनट, सही है। देखो ये हो गया 15 गुणे 9, नीचे 60 आ गया, ये घंटे में है तो 60 मिनट का इंटू कर लो, तो इससे ये कट गया, 135 मिनट आ गया। 135 मिनट का अर्थ होता है 2 घंटा 120 मिनट और 15, ये आंसर होगा 2 घंटे 15 मिनट। ठीक है, अब हम देखें कि आप भी यही सोच रहे थे, मैंने किसी का कमेंट नहीं देखा, यही सत्य है, क्योंकि जब मैं इधर आता हूं चेहरे को तब मैं कमेंट देखता हूं। बिल्कुल सही है मेरे भाइयों। ठीक है, 11/12 कहां से आया? अरे देवता वही मिस्टेक कर रहा था मैं। ठीक है, सबने सही बोला पर हमने ध्यान नहीं दिया। चलिए, तो ये सारे बच्चे सही बता रहे हैं। चलिए, तो सारे बच्चों धन्यवाद। पीके जी पढ़ेंगे मगर प्यार से। अब सर ऐसा आपने क्यों कर दिया था? एक्चुअली में बस होने वाला है। एक्चुअली में थोड़ी देर पहले क्वेश्चन जो आया था बच्चा, थोड़ी देर पहले उसमें लिखा था 11/12, ये देखो 1/12 59 नंबर में। तो मेरे दिमाग में क्या, हमने क्वेश्चन को पूरा पढ़ा नहीं, 1/12 याद था। तो अब होता है ना, सेम पैटर्न में क्वेश्चन करा रहे हो आप भी समझो, आप तो किताब खोल के बैठे होगे, ठीक है, हम देखते ही नहीं है। तो 65 66 हो गया, चलो कोई बात नहीं, भूल चूक लेनी देनी। 67 नंबर ट्राई करो सारे बच्चों, 67 नंबर ट्राई करो। तो अच्छा क्वेश्चन था, आसान, सेम पैटर्न का पहले कराया था, बाद में भी करा दिया और आपको टंकी बना के दिखाया कि कहना क्या चाहता है। क्वेश्चन नंबर 67 की अरदास सीखेंगे मगर प्यार से। एबीसी किसी टंकी को 4 घंटे, ए 4 घंटे, बी 10 घंटे और सी तीसरा पूरी भरी टंकी को 6 घंटे में खाली कर देता है। समझो, ए 4 घंटे, बी 10 घंटे, सी 6 घंटे में। एलसीएम ले लिया, चलो 60 हो गया, 4 से गया 15 बार, 10 से 6 बार, 6 से ये 10 बार। बोलो हाँ, 15 6 10 आएगा ही आएगा बच्चों, ये बात ध्यान रखना। ये 21, ये हो गया 11, 11 से भाग 60/11 उत्तर हमारा। तो इस क्वेश्चन का आंसर 60/11 सेम पैटर्न का था, पर अभी देखो अभी मुद्दा है 60/11 पूरा नहीं पढ़ा तो अभी गड़बड़ हो जाएगा। अब पूरा पढ़े, यदि तीनों पाइपों को एक साथ खोल दिया जाए, जब टंकी आधी भरी थी तो टंकी को पूरा भरने में कितना समय लगा? मतलब ये तो पूरा के लिए खेला जा रहा है, पर कह रहा है टंकी आधी भरी थी। फिर से समझो बच्चा, आधी मतलब यहां तक भरी थी तो आधी ही भरनी है, मतलब 11 से भाग दोगे बट 1/2 का भी इंटू करोगे, मतलब राइट आंसर 30/11, यही उत्तर हमारा। तो बच्चा इसका जो आंसर आएगा 30/11 आएगा। कितना आएगा? 30/11। तो क्वेश्चन को पूरा पढ़ना है, मैंने पहले बताया है, इन सब चीजों को सीखना है। चलो तो राइट आंसर इसका 30/11 आएगा, यही उत्तर हमारा। चलिए 68 नंबर क्वेश्चन करके दिखाइए। अब मजा आ रहा है, एक छोटी छोटी गलतियां क्वेश्चन को जय माता दी कर सकती है। चलिए तो परमानंद, धर्मेंद्र, विजय कुमार शर्मा, अमर जी सिंह, सौरभ विश्वकर्मा जी, जयखुश मेरे भाई, शिव पांडे जी, ठीक है, स्नेहल मेरे भाई। तो क्वेश्चन को समझना है। राकेश राणा जी कह रहे हैं हम बुक लेके बैठे हैं, बिल्कुल मैं वही बता रहा हूं बच्चा, वही बता रहा हूं। चलिए शर्मा जी का बेटा रंजन कुशवाहा जी, अभिषेक उपाध्याय जी, 68 नंबर क्वेश्चन को सीखेंगे। और अभी एक क्वेश्चन कराना है 47 वाला भी, 71 तक जाएंगे और 47 नंबर वाले क्वेश्चन को बताएंगे, क्योंकि हमने शुरुआत में बताया कि बच्चा 47 को अंत में करा रहे हैं। समझो, तीन पाइपों में से पहले दो किसी खाली टैंक को 9 और 18 घंटे में भर सकते हैं, मतलब ए 9 घंटे में, बी 18 घंटे में भर सकते हैं। फिर हमसे कह रहा है जबकि तीसरा द्वारा भरे हुए टैंक को 15 घंटे में खाली कर सकता है। तो तीसरा फर्जी क्वेश्चन है, एलसीएम 90 ही होगा बच्चा, 9 से 10, 5 और ये 6, यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी। खाली होने पर यदि तीनों पाइप को खोला जाता है टैंक कितने, आप फर्जी क्वेश्चन सर कैसे, 15 ये 9, 9 से भाग दे दो 10 आंसर। आगे बढ़ो, 68 के बाद 69, जरा इसको करना। रघु भाई आ गए, समझो मगर प्यार से, ये फर्जी क्वेश्चन है। रघु भाई को देख लेते हैं, इनको तो हम ओरल निपटा देंगे। कहता है रघु एक जलाशय को 4 घंटे में भर सकता है, ठीक है, जलाशय का आधा भरा मतलब 2 घंटे तो रघु ने काम किया होगा। रघु जैसे 3 भाई और आ गए तो 4 2.5 घंटा आंसर, मुद्दा खत्म, इसका आंसर 2.5 घंटा होगा। अब कुछ बच्चे सदमे में सेम क्वेश्चन कराया है, समझो, मतलब रघु किसी काम को 4 घंटे में करते हैं, रघु 100% काम पूरा का पूरा एक काम 4 घंटे में करते हैं। रग्गू ने 2 घंटा काम किया तो 2 घंटे में रग्गू ने 50% काम किया जो कि आधा होता है। रग्गू जैसे 3 भाई और शामिल हो गए, मतलब 3R और आ गए, मतलब हो गए 4R। R 2 घंटे में कोई काम करता था, बट 4R उसी काम को 30 मिनट में करते हैं। मैंने पहले बताया है कि अगर बंदे जितने बढ़ेंगे उतने से भाग देते हैं। अगर 4 गुना तो 4 से भाग, 5 गुना तो 5 से भाग। तो 2 घंटे 30 मिनट का अर्थ आप जानते होंगे आंसर। चलिए 70 नंबर। हाँ मेरे भाइयों ऐसा ही हूं मैं, समझो। अब 3 क्वेश्चन बचे हैं क्योंकि 47 को हमें कराना भी है। और शिव पांडे, धर्मेंद्र, रंजन, इंद्रेश पाल, सौरभ विश्वकर्मा जी, अभिषेक जी, भूपेन जी, मनु ग्वालियर वाले। शिव पांडे कहते हैं कि बुक नहीं मिल रही है, अमेजॉन में ये किताब है बच्चा, ऑनलाइन परचेज कर लो, ठीक है, अमेजॉन में मिल जाएगी, फ्लिपकार्ट में मिल जाएगी ये किताब। अरे मेरे भाई अमेजॉन में मिल जाएगी। अगर कोई तकलीफ है तो प्रकाश अवस्थी टेलीग्राम ग्रुप में आ जाओ, वहां बच्चों ने इसकी अरदास पूरी कर दी है, ठीक है। जो भी आपकी इच्छा है वो बच्चों ने टेलीग्राम ग्रुप में पूरा कर दिया है, तो आप वहां से अपनी अरदास को पूरी कर सकते हैं। बस इससे ज्यादा मैं क्या कहूं। प्रकाश अवस्थी टेलीग्राम का ग्रुप दिया हुआ है और अपनी अरदास पूरी कर लो। वैसे तो किताब लो ज्यादा अच्छा है। ध्यान दो, PIPE ए और सी किसी खाली टंकी को 32 और 48 घंटे में भर सकता है, मतलब A can fill a tank in 32 घंटा और C can fill the same tank in 48 घंटा, जबकि PIPE बी भरे हुए टैंक को 24 घंटे में खाली कर सकता है। B can empty the same tank in 24 hours. ये तीनों PIPE को इकट्ठा खोल दिया जाए, टैंक को 2/3 भरने में कितने घंटे लगेंगे? फर्जी क्वेश्चन, एलसीएम 96 ले लो। नेक्स्ट सेशन इसका बहुत जबरदस्त होने वाला है, ये ध्यान रखना, बहुत स्लो पढ़ाएंगे नेक्स्ट सेशन को। तो ये 4 आएगा माइनस का, तो ये 5 बना 4 टूटा तो 1 से भाग दोगे, पर हमसे कहता है 2/3 भरने में, तो 2/3 ऐसे कर लो, 3 से जाता है कितनी बार जाता है 32 बार, 32 दूना 64 आंसर, ऐसे कुछ आंसर आएगा। 64 is the right answer. 71 number question को करेंगे और उसके बाद 47 को भी करेंगे। 71।
71 नंबर क्वेश्चन को करेंगे, ध्यान देना। कह रहा है PIPE ए, बी और सी एक खाली टंकी से जुड़े हुए हैं। पहले दो PIPE 4 और 10 घंटे में टंकी को खाली मतलब भर सकते हैं, मतलब ए 4 घंटे में, बी 10 घंटे में, और फिर जो जबकि भरी हुई टंकी को तीसरा PIPE 6 घंटे में खाली कर देता है। C can empty the same tank in 6 hour, खाली कर देता है। यदि सभी तीनों PIPE टंकी का 3/5 भाग भरा होने पर एक साथ खोले जाएं। अभी समझना, पहले तो एलसीएम ले लो। अच्छा बच्चों, आपका बस एक ही सपोर्ट चाहिए, अगर आपको अच्छा लगे या खराब बच्चों शेयर जरूर कर देना, ठीक है। मैंने पहले बताया कि 1 मिनट डेली लोगों को शेयर करना है, सब कुछ फ्री पढ़ाएंगे, आपको फ्री पढ़ना है। पूरी किताब पहले दिन से हमने कहा था कि बच्चा पूरी किताब का सोल्यूशन हम यूट्यूब में डालेंगे, ईमानदारी से पढ़ाएंगे, ठीक है। महीने बिता दिए आपको पढ़ाने में, आज एक दिन की क्लास नहीं, महीने हो गए तब बोल ही रहे हैं। तो बस आपका एक ही प्यार चाहिए, लाइक एंड शेयर, ठीक है। लोगों को ज्यादा से ज्यादा जोड़ो बस, और ज्यादा नहीं कि पूरा दिन, सिर्फ जिंदगी में अपने पूरे दिन में 1 मिनट निकाल लो, 1 मिनट क्या 30 सेकंड निकाल लो, इतना सपोर्ट चाहिए। सर क्यों ऐसा कहते हो? जितने ज्यादा लोग जुड़ेंगे बच्चा तो हम भी काहे के लिए पढ़ा रहे हैं, ईमानदारी से बताना। मैं लोगों के तरीके ये नहीं क्या हम किस लिए पढ़ा रहे हैं, हम भी अपना भला चाहते हैं, आप भी अपना भला चाहते हो, दोनों लोग भला ही चाहते हैं, बस यही समझ लो। तो इसलिए आपका भी प्यार चाहिए, झूठ बोलने से कोई फायदा नहीं। तो लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए, 4 लोगों को मालूम चले, वो भी बच्चे पढ़े, ठीक है। 60 4 से भाग दो, 15 चौकू 60, 10 6, 6 से भाग तो 10, बोलो हाँ हाँ और क्या। चलिए तो बच्चा अब हमसे कहता है क्या, यदि सभी तीनों इतना, तो कहीं ना कहीं देखो काम कितना हुआ, 21 में ये आया काम कितना 11। पहली बात तो इतना तो हम समझ गए कि सर ये तो 11 हो जाएगा, इसमें तो हमें कोई आपत्ति होनी नहीं चाहिए। पर हमसे कहता है यदि सभी तीन PIPE टंकी का 3/5 भाग भरा होने पर एक साथ खोले जाएं, मतलब जो ये टैंक थी उसका ये जो पोर्शन है वो 3/5 पहले से भरा है, तो टैंक का जो भाग भर रहे होगे वो 2/5, मतलब इस वैल्यू का 2/5 भरना है, और किससे भाग दोगे 11 से, बस इतना करना है। 5 से जाएगा 12 बार में, 12 दूनी 24, 24/11 उत्तर हमारा, ये इसका आंसर आना चाहिए 24/11। कुछ लोगों को 11 नहीं दिखा होगा, लो अब दिख गया। चलिए इस क्वेश्चन को सारे लोग ट्राई करो, 47 को।
चलिए तो नहीं 24/11 आएगा। सुधीर कुमार जी, दयाराम जी, क्वेश्चन को समझो, ठीक है। ग्वालियर वाले ने सही बताया है। तो टाइम बता दीजिए क्लास शाम को 9 या 9:30 बजे, सुबह का 11 बजे, ठीक है। चलिए तो सारे दोस्तों अच्छे से पढ़ो और पेशेंस के साथ। बिल्कुल ग्वालियर के बारे में बाद में डिस्कस करेंगे। ध्यान देना मेरे भाई, अंतिम क्वेश्चन जो कि 47 है, इस 47 क्वेश्चन को आप अच्छे से जानो। जब मैं आज पूरे दिन इसका पेपर ढूंढ रहा था, क्योंकि जो इसका सॉल्यूशन है वो मुझे हजम नहीं हुआ, यही सत्य है, इसलिए हमने इस क्वेश्चन को अंत में रखा है। हम आपको बताते हैं एक एक शब्द समझना। सेम क्वेश्चन में हल्का सा शब्द का चेंज हो जाए तो ये क्वेश्चन परफेक्ट हो जाएगा, पर अगर हम इसी के शब्द को लेके चलें तो इस क्वेश्चन को मैं अपनी तरफ से गलत घोषित करता हूं। सर ऐसा क्यों? एक एक शब्द पढ़ना। एक टंकी में 3 इनलेट लगे हुए हैं, 3 भरने वाले PIPE हैं। जब पहले दो एक साथ खोले जाते हैं, मतलब पहले दो PIPE एक साथ खोले जाते हैं, तो टंकी को भरने में उतना ही समय लगता है जितना अकेले तीसरे इनलेट द्वारा टंकी को भरने में। माना 3 PIPE हैं ए बी सी, पहले समझना, मैं एक शब्द भी आपको पहले दो बोला गया मतलब ए और बी, जितना समय लगता है उतना समय किसके बराबर, सी के बराबर है। ये क्वेश्चन बोल रहा है, पहले समझो। फिर हमसे कहता है, अब आगे कह रहा है दूसरे इनलेट को टंकी को भरने में पहले की तुलना में 5 घंटे अधिक, मतलब पहला अगर x लेता है तो दूसरा 5 घंटे ज्यादा लेता है, दूसरा 5 घंटे ज्यादा लेता है। ये क्वेश्चन कह रहा है दूसरे इनलेट को टंकी को भरने में पहले की तुलना में 5 घंटे अधिक और तीसरे की तुलना में 4 घंटे कम। कौन? दूसरा। तो इसका मतलब तीसरा 9 घंटे। क्यों? क्योंकि x plus 5 और x plus 9, ये 4 घंटे ज्यादा है, ये 4 घंटे कम है। अब यहीं से देखो कि किताबी आंसर तो बिल्कुल उसने प्रूव कर डाला है, बहुत अच्छा है। अब गलत कैसे घोषित करने वाले हैं Prakash Sir कानपुर वाले, ईमानदारी से मेरे एक एक शब्द को समझना, गलत क्यों घोषित करने वाले। देखो सीधी सी बात है कि कह रहा है जब ये दोनों मिल बैठेंगे, जब दोनों मिल बैठेंगे इसके बराबर। सर आप बताओ कैसे बराबर कर दोगे? मैं कोई काम 4 घंटे में कर लेता हूं, तुम 9 घंटे में करता, तुम्हारा भाई 15 घंटे में मान लो करता है, और हम और तुम्हारे भाई के साथ मिलकर क्या तुम्हारे बराबर आ पाएंगे? सबसे कम समय कौन ले रहा है? ए। जब ए सबसे कम समय में भर दे रहा है और बी के साथ आया तो और कम समय लेगा, तो सी के बराबर कैसे? पहले तो ये बताओ। पर फिर भी हमने इसको आज सर्च किया बहुत ज्यादा, तो हमने पाया कि इसके शब्दों में थोड़ा सा हल्का सा चेंज कर दें तो आंसर आ जाता है। पर हम किताबी बताएंगे। और ये जो पेपर है 26/6/2019 का, ये हमने ढूंढा, यूट्यूब में सर्च किया, यूट्यूब में क्या गूगल में, तो ये पेपर ही गैप मिला हमको। शायद ये एग्जाम कैंसिल भी हुआ था, ठीक है, मैं आपको बिल्कुल फैक्ट बता रहा हूं बच्चों। तो ये एग्जाम शायद कैंसिल भी हुआ था, फिर भी हम इसका सोल्यूशन बताने जा रहे हैं जैसा क्वेश्चन बोल रहा है उसके हिसाब से। x, हाँ और क्या मैं बताऊंगा, मैं उसमें कुछ नहीं करूंगा। इसका एलसीएम ले लो, x x plus 5 आएगा। वो भले बात है कि गलत है, जो है वो है, पर आपको हम बताएंगे क्यों है। और यहां से भाग दोगे तो ये x आएगा, इसका सम आएगा 2x plus 5। कह रहा है c के बराबर cx plus 9 में करता है, हाँ cx plus 9 में करता है। इसका गुणा कर दो तो ये आ जाएगा x square plus 5x। इधर इसका गुणा करते चलो तो 2x square plus 5x और 9 दूनी 18x, 9 पना 45, यहां आ जाएगा 2x square और ये 5x और इधर 5 दूना 10 होगा, सॉरी 5 दूना ये 2x square, एक सेकेंड, अच्छा 2x ऐसे किया होगा हमने, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, 9 दूनी 18 5, ठीक है ये भी सही है। तो 5x से 5x काट दो, ये 2x square में से x तो x square बचा, 18x ऐसे लिखो, 45 बराबर 0, 45 बराबर 0, प्लस प्लस है तो रूट माइनस माइनस होंगे, ये सभी को पढ़ा चुके हैं हम, किसमें, अलजेब्रा में। 45 15 45, तो ये 15 और 3 होगा, या तो -15 या -3। तो निगेटिव तो वैसे भी नहीं आना चाहिए, आप खुद ही सोचो का निगेटिव वैल्यू रख के आंसर निकालोगे आए देवता। तो फिर भी हम ऑप्शंस में जाते हैं तो ऑप्शन में -3 है नहीं, 15 घंटे फिर आंसर है। पर हमारा ये कहना है कि इसमें थोड़ा सा मिसप्रिंट है, पर अगर पेपर में ये क्वेश्चन आया है तो बच्चों ये मान लो कि माइनस का 15 इसका आंसर घोषित कर दोगे। भूपेंद्र गुप्ता जी महाराष्ट्र नागपुर से, बोलो हाँ, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को आप समझ गए होंगे। क्वेश्चन के हिसाब से ए मतलब बी ए से 5 घंटे अधिक लेता है, सी से 4 घंटे कम। तो ये हुआ। हमसे कहता है ए बी जितना समय लेता है वो सी के बराबर, सीधी सी बात ए कम ले रहा है तो सी के बराबर कब आएगा। तो जो एक्चुअल क्वेश्चन है वहां यहां माइनस यूज होता है। तो यहां मिसप्रिंट क्वेश्चन आया है पेपर में, या इंग्लिश वर्जन सही होगा, ऐसा भी हो सकता है बच्चा कि भाषा का मैटर है, जो हिंदी में लिखा वही पढ़ के बता रहे हैं। तो a x b x plus 5, LCM लिया एक्स प्लस 5, ये हुआ। इसके सम से भाग दोगे एक्स प्लस 9 के आएगा, क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनी, प्लस प्लस रूट तो माइनस माइनस होते हैं, 15 3 45, तो 15 और 3 का सम 18 होता है। पूरा अलजेब्रा में 50 क्वेश्चन हमने एस पे कराए हुए हैं, अलजेब्रा में जाके देखो। तो -15 या -3, तो माइनस में वैसे तो होना ही नहीं चाहिए बच्चा, पर है तो मैं क्या करूं, तो आप 15 घंटे मान लोगे, ठीक है। ईमानदारी से बताओ समझ में आई मेरी बात? तो I hope सभी को समझ में आ गया। तो आज के लिए बच्चा इतना ही रखेंगे, ठीक है। तो प्रकाश अवस्थी TELEGRAM ग्रुप है, उसको ज्वाइन कर लो। बिल्कुल मेरे भाई धर्मेंद्र जी, हार्ड कुछ नहीं होता, ठीक है, हल्का सा शब्द का खेल है धर्मेंद्र मेरे भाई। बाकी हमने किताबी सोल्यूशन आपको प्रॉपर बता दिया है, वो भी सही है जो उसने सोल्यूशन दिया है, पर माइनस में दोनों को नहीं लेते हैं, यही सत्य है। तो बच्चों I hope आप सबको ये चीजें समझ में आ गई होंगी, ऐसा माना जाता है। कोई भी अरदास कुछ भी हो, लिंक पड़े हुए हैं उनको आप देख लीजिए। साथ ही साथ बच्चा TWITTER को ज्वाइन कर लीजिए हमारे, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में लिंक पड़ा हुआ है TWITTER को। सर ऐसा क्यों? क्योंकि आने वाले समय में हम थोड़ा सा TWITTER पे आएंगे और अपनी बात भारत सरकार तक पहुंचाएंगे। I hope मेरी बात आपको समझ में आ रही होगी। धन्यवाद, आज के लिए इतना ही। शुभ रात्रि, सबा खैर। बिल्कुल मेंस के आंसर की आ गई है बच्चा, ठीक है, बहुत जल्दी आपको जो मेंस के टॉपर होंगे उनसे भी मुलाकात कराएंगे। धन्यवाद।